Hello everyone, welcome to GS by Dr. Vipan Goyal YouTube channel. So आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं geography MCQs मैराथन क्लास। जितने भी आपके State PCS के एग्जाम्स हैं, अभी बहुत सारे State PCS पाइपलाइन में हैं, UP PCS, MP PCS, Tripura PCS, Orissa PCS और भी बहुत तमाम पीसीएस एग्जाम पाइपलाइन में है, महाराष्ट्र का भी है, ठीक है। देखो ऐसा है कि मैं बोलने में शायद एक आधा छोड़ गया हूंगा, लेकिन बहुत सारे पीसीएस पाइपलाइन में हैं अभी, ठीक है। और अभी देखोगे, बाद में देखोगे तो ये क्वेश्चन सेम ही रहने हैं। तो पेपर में आए हुए क्वेश्चंस हैं, अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से इसको समझ लेना। आज की क्लास को बहुत सारे हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में geography के। और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है डॉक्टर विपन गोयल। क्लियर? तो बढ़ते हैं जी आगे इस सेशन में, geography के एमसीक्यू सेशन में। और आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर आप फॉलो कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट आपके लिए सोशल मीडिया हैंडल है वो है हमारा Telegram channel, that is doctor Vipan Goyal के नाम से, ठीक है। इन सबके लिंक जो हैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको 100% ज्वाइन करना है। The reason being क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले बार, सबसे पहली क्लास स्टार्ट, स्टार्ट करने से पहले ही क्लास मैं यहाँ पे शेयर करता हूं, ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले कि कौन सी क्लास स्टार्ट हो रही है, तो आप यहाँ पे जुड़ सकते हैं, ठीक है। आप लोग हर घर शिक्षा कैंपेन के अंतर्गत आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं और आपको पता है कि आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस ज्यादा करनी है और आप मेरे पेड कोर्स के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं, तो आपको जस्ट 499 रुपीज में, जस्ट 499 रुपीज में एक साल की वैलिडिटी के लिए मेरे कोर्सेज आपको मिलेंगे, जो कि कोई हजार रुपए का है, 2000 रुपए का है, बहुत कोर्सेज इस तरीके के हैं, लेकिन आपको 499 में मिलेंगे हर घर शिक्षा कैंपेन के अंतर्गत। और आपको इसमें पेड कोर्स में कोड लगाना है VIP 499, VIP 499। अगर एक कोड लगाएंगे तो आपको एक कोर्स 499 रुपीज का मिलेगा। ये कोर्सेज कौन से हैं? 10,000 MC course, SSC course, GA live course and GS by Vipan sir. ये सारे कोर्सेज आपको 499 रुपए में मिलेंगे एक साल की वैलिडिटी के साथ। और कोड आपको मैंने बता दिया करना कैसे है। इन सबके लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में तो गिवन ही है। आपको StudyIQ ऐप डाउनलोड करनी है। जैसे आप StudyIQ ऐप डाउनलोड करेंगे, वेबसाइट खोलेंगे, आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, ठीक है। होम पेज में बिल्कुल नीचे जाना, एंड में जाना, तो आपको यहाँ पे डॉक्टर विपन गोयल कोर्सेज नजर आ जाएगा, तो उसको क्लिक करके आपको ये सारे कोर्सेज नजर आ जाएंगे। अगर आप State PCS के लिए पढ़ रहे हैं, प्रॉपर State PCS के लिए पढ़ रहे हैं, तो आपको ये कोर्स लेना है 10,000 एमसी कोर्स। अगर आप एसएससी के लिए पढ़ रहे हैं तो आपको Target Ssc बैच लेना है 2023 वाला। अगर आप लोग जो है एम, जो है आप अपना थियरी पढ़ना चाहते हैं तो ये दोनों कोर्सेज अवेलेबल हैं। ये पुराना कोर्स है, ये मेरा लाइव कोर्स था जो रिकॉर्डेड बैच में आपको मिल जाएगा। तो जो भी आपको अच्छा लगे आपको कोर्स परचेज कर लेना, जो भी आपको चाहिए, ठीक है। और बाकी इस चीज की आपने जानकारी और भी अगर लेनी होगी, जब मुझसे पूछना है कुछ आप लोगों ने कि कौन सा परचेज करें, तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, Instagram के ऊपर और टेलीग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, तो आपको मैं जवाब दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो आप जो भी है इसमें देख लेना। तो स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को। तो देखिए जी पहला क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर क्या कहता है। चलिए सो क्वेश्चन देखिए, the third largest copper producer state in India is. जो हमारे देश में अगर हम बात करते हैं तो कॉपर प्रोडक्शन की जो थर्ड लार्जेस्ट स्टेट है उसके बारे में पूछा है। पहली बात तो अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा कॉपर प्रोड्यूसिंग कहाँ पे है, तो कॉपर प्रोड्यूसिंग आपकी सबसे ज़्यादा है मध्य प्रदेश में, दूसरे नंबर पे पड़ती है राजस्थान में और तीसरे नंबर पे पड़ती है झारखंड में। तो इसका मतलब जब थर्ड लार्जेस्ट पूछा है तो आपका आंसर क्या बन जाएगा, Jharkhand is the correct answer. Answer number C is the right one, Jharkhand is the right one. Clear हो गया आप लोगों को, थर्ड लार्जेस्ट इज झारखंड। अगर आपसे पूछा जाए, यस जी जी जी, तो <clears throat> MP के अंदर बहुत एक माइंस हैं जिसे हम कहते हैं बालघाट माइंस, बालघाट माइंस, और ये कहां पे हैं, मलंज खंड में, मलंज खंड में देखने को आपको मिलती हैं। So this is the mines, ये हैं mines, Malanjkhand mines in the Balaghat, तो that is in the MP. अगर हम बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान के अंदर आपकी कौन सी है, Khetri mines. Khetri mines is again for the, uh, जो है कॉपर प्रोडक्शन। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट में देखने को आपको मिलता है, झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट में, बिल्कुल सही। झारखंड की बात करते हैं तो सिंहभूम, सिंहभूम, सो यहां पे आपको देखने को मिलता है अगेन that is the आपकी ये सारी की सारी चीजें। क्लियर हो गया? हाँ, बहुत इलाकों में और भी जगह पे देखने को मिलती है, डिफरेंट डिफरेंट जगह के ऊपर देखने को मिलती है, बट यहाँ पे जो मेन है तो वो है आपका C is the correct answer, that is Jharkhand is the right one, Jharkhand. Clear हो गया आप लोगों को? C is the right one, C option. चलिए जी अगला देखिए question, the colour of the star indicates. जो स्टार्स का कलर होता है वो क्या इंडिकेट करता है हमें? स्टार्स का जो कलर होता है वो क्या चीज इंडिकेट करती है ये आपको बताना है। यस बताइए, stars, the colour of the star indicates. देखिए स्टार्स होते क्या हैं, stars are the self luminous body. Self luminous body का मतलब क्या होता है कि ये खुद अपनी लाइट देते हैं, सेल्फ ल्यूमिनस। और इसके अंदर जो होता है न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, नाभिकीय संलयन जिसे हम कहते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है यहाँ पे, ठीक है। न्यूक्लियर फ्यूजन का मतलब क्या हो गया कि हाइड्रोजन के बने होते हैं स्टार, हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिलके क्या बना लेता है, हीलियम बना लेता है, और ये पूरा का पूरा प्रोसेस ऐसे चलता है। Self luminous hydrogen to hydrogen मिला के हीलियम बना लेता है ये, ठीक है, सेल्फ ल्यूमिनस। अब स्टार्स के पास जो एनर्जी आती है वो इसके कारण नहीं आती है, लेकिन यहां पे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कलर बताइए स्टार्स का किसके कारण होगा। So colour of the star indicates its temperature. Answer इसमें क्या बनेगा, C is the correct answer. Yes, temperature के बारे में बात करता है, answer number C is the right one, temperature. अगर यहां पे देखा जाए डिस्टेंस वर्ड यूज किया हुआ है, ठीक है, डिस्टेंस, मेरे दिमाग में एक क्वेश्चन आता है डिस्टेंस से जो आपका geography के साथ रिलेटेड है, लाइट ईयर।
अगर आपसे पूछा what is the meaning of light year, light year होता है कि एक साल में, एक साल में लाइट कितना ट्रेवल करती है, that is called light year. और उसका डिस्टेंस कितना होता है, nine point four six into ten raise to power fifteen metre और nine point four six into ten raise to power twelve kilometre, ये आपका डिस्टेंस होता है। और अगर हम स्पीड की बात करते हैं, with the speed of light three into ten raise to power eight metre per second या फिर three into ten raise to power five kilometre per second, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो this is the velocity of the light और स्पीड। क्लियर? सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, C is the correct answer, temperature. तो यहाँ पे देखिए जी, ये सारे के सारे अलग-अलग जगह के ऊपर जो टेम्परेचर्स हैं वो सारे इंडिकेट करते हैं उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंग। क्लियर? तो चलिए जी अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगला क्वेश्चन देखिए जी हमारे स्क्रीन के ऊपर क्या कहता है। अगला क्वेश्चन है चाइल्ड सेक्स रेशियो जो हम कैलकुलेट करते हैं हमारे इंडिया के सेंसस में, तो वो कौन सी एज को लेके हम बात करते हैं, कौन सी एज को लेके हम बात करते हैं। देखिए चाइल्ड सेक्स रेशियो की अगर हम बात करते हैं तो वो होता है, चाहे मेल वैसे सेक्स रेशियो की बात करें चाहे चाइल्ड सेक्स रेशियो की बात करें, कि अगर एक हज़ार बच्चे जन्म ले रहे हैं तो उसके पीछे कितनी फीमेल जो हैं वो बच्चे बच्चियां जन्म ले रही हैं। तो मतलब अगर थाउजेंड मेल हो रहे हैं तो फीमेल की पॉपुलेशन कितनी है, तो ये बात करता है सेक्स रेशियो के ऊपर। तो बच्चों की अगर हम बात करते हैं, चाइल्ड सेक्स रेशियो की अगर हम बात करते हैं तो कितनी आपकी, अ, दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग कितनी आपकी पॉपुलेशन हुई है, नौ सौ उन्नीस, यानी कि नौ सौ उन्नीस जो है फीमेल जन्म लेती हैं। अगर एक हज़ार बच्चा जन्म लेता है, लड़का जन्म लेता है, तो फीमेल नौ सौ उन्नीस उसमें जन्म लेती हैं। समझ आया आप लोगों को? नौ सौ उन्नीस फीमेल और एक हज़ार मेल, समझ आया? So this is very very important. अगर आपसे पूछा कि हाईएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो बताइए, तो अरुणाचल प्रदेश में जो है आपकी हाईएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो है। और अगर आपसे लोएस्ट पूछा कि लोएस्ट कहां पे है, तो lowest is in the Haryana, lowest in the Haryana, ठीक है। और Andaman Nicobar is the union territory जहां पे आपकी सबसे ज्यादा चाइल्ड सेक्स रेशियो देखने को मिलती है। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? Answer number D is the correct answer, answer number D. Clear हो गया आप लोगों को? Answer number D is the correct answer, answer number D. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। अगला क्वेश्चन बताओ, the largest delta of the world is, the largest delta of the world is, largest delta of the world is क्या है? देखिए डेल्टा की अगर हम बात करते हैं, जहां पे दो नदियां मिल रही हैं, डेल्टा बन रहा है, और ये नदियां जो हैं, ये लार्जेस्ट डेल्टा जो है हमारे पूरे वर्ल्ड का, इंडिया का अगर हम बात करते हैं तो ये गंगा डेल्टा, जो गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टा होता है वो आपका सबसे बड़ा डेल्टा देखने को मिलता है, गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टा। और यहाँ पे आपका जो है इसे हम क्या कहते हैं, सुंदरबन डेल्टा। क्या कहते हैं हम इसको? सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है। और यहाँ पे सबसे बड़े क्या हैं, मैंग्रोव्स देखने को आपको मिलते हैं, मैंग्रोव्स। तो this is very very important. Answer number C is the correct answer. So यहाँ पे देखिए जी, ये है Ganga delta, this is the Ganga delta, Ganga Brahmaputra.
गंगा स्टार्ट कहाँ से होती है? देवप्रयाग से स्टार्ट होती है, जहां पे अलकनंदा और भागीरथी मिलते हैं। देवप्रयाग से स्टार्ट होती है, गंगा आती है यहाँ से 2525 किलोमीटर की इनकी लेंथ होती है। उत्तराखंड से स्टार्ट हुई, यूपी गई, बिहार गई, then उसके बाद झारखंड एंड उसके बाद आपका वेस्ट बंगाल यहाँ पे। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा स्टार्ट होती है चैम यंग दंग ग्लेशियर से, चैम यंग दंग ग्लेशियर से स्टार्ट होती है और ये तिब्बत से यहां से स्टार्ट हुई। इंडिया के जो आपका क्रॉस करके नामचा बारवा को क्रॉस करके, नामचा बारवा को क्रॉस करके अरुणाचल प्रदेश से जैसी एंटर हुई असम को क्रॉस करते करते यहाँ पे आके मिल जाती है। So this is the Ganga Brahmaputra delta, this is the world largest delta of the world largest delta. So this is super important part, clear. चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए। What is the reason of degradation of the climate of Maldives? Maldives के जो क्लाइमेट का डिग्रेडेशन हो रहा है उसका रीजन क्या है? मालदीव के जो क्लाइमेट है उसका डिग्रेडेशन क्यों हो रहा है, देखते हैं। कंटिन्यूस सॉइल इरोजन। देखिए जब इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं आपको पेपर में तो आपको ऑप्शंस पढ़नी पड़ती हैं कि हाँ यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा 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 करके, ठीक है। सॉइल इरोजन का मतलब क्या होता है कि सॉइल आपकी खराब हुई, वहां पे सॉइल की जो ऊपर वाली परत है हवा पानी से उड़ गई और वहां पे सॉइल खत्म खराब होगी, तो ये ऑप्शन सही है। वहां पे पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज्यादा है, ये भी सही है। पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर में कितने लोग आते हैं वो आपकी पॉपुलेशन डेंसिटी, ये भी आपका सही है। और वहां पे जो है आपकी pollution of air and water देखने को आपको मिलता है, ये भी आपका ऑप्शन सही है। तो मतलब D is the correct answer, all of these, all of the above is the correct answer. Answer number D क्या बनेगा आपका, राइट आंसर बनेगा। सारे के सारे रीजन है मालदीव के ये, clear. Answer number D is the right one, answer number D. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। <clears throat> सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग कि अगर हमारी पॉपुलेशन के ऊपर बात कर रहे हैं, पॉपुलेशन के ऊपर बात कर रहे हैं, यस जी जी, पॉपुलेशन के ऊपर अगर हम बात कर रहे हैं तो आपकी सबसे लोएस्ट जो पॉपुलेशन है वो कहां पे है, लोएस्ट पॉपुलेशन। तो lowest population is in the Sikkim. Answer number D is the correct answer. Sikkim में देखने को आपको मिलती है। सिक्किम हमारे भारत देश का पहला ऑर्गेनिक स्टेट है, ऑर्गेनिक स्टेट ऑफ इंडिया, ठीक है। दूसरी बात करें, ओपन डिफिकेशन फ्री स्टेट रही है ये। ओपन डिफिकेशन फ्री मतलब क्या है, खुले में शौच ना करने वाली बात यहां पे रही है। और सिक्किम को हमारा 36 अमेंडमेंट एक्ट 1975 द्वारा जो है ये हमारा पूरा का पूरा सिक्किम को फुल फ्लैज स्टेट बना दी गई थी। और त्रिपुरा में एक क्वेश्चन याद करो, यहाँ पे क्लाउडेड लिपर्ड नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है, क्लाउडेड लिपर्ड नेशनल पार्क। और मणिपुर की अगर हम बात करते हैं तो मणिपुर में एक आपका नेशनल पार्क है जिसे हम कहते हैं Keibul Lamjao, Keibul Lamjao national park, and this is the floating national park, floating national park. और ये आपका कौन सी रिवर के ऊपर है, लोकतक लेक के ऊपर, लोकतक लेक के ऊपर है। लोकतक लेक को कंफ्यूज नहीं करना लोनार लेक से। लोनार लेक जो है महाराष्ट्र में है and this is the meteoritic lake, This is the meteoritic lake. ये याद रखना है सारी चीजें आपको, ठीक है। तो answer number D is the correct answer. अगर मैं बात करता हूं कि हमारी पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है कहां पे, तो पॉपुलेशन ज्यादा है कहां पे, यूपी में सबसे ज्यादा देखने को आपको मिलती है। समझ आया आप लोगों को जी? Clear? So this is very important. और अगर आपसे पूछा कि पॉपुलेशन सबसे ज्यादा कौन सी यूनियन टेरिटरी में कम है, तो that is in the Lakshadweep. Lakshadweep में सबसे ज्यादा कम देखने को आपको मिलती है और दिल्ली में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन देखने को आपको मिलती है, हाईली डेंस। क्लियर हो गया आप लोगों को? चलिए करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला बताइए, ये एक आरबीआई ने एस्टिमेट्स लगाए थे, ठीक है, आरबीआई के एस्टिमेट से, तो उसमें क्वेश्चन था कौन सी स्टेट ऑफ इंडिया की सबसे ज्यादा लार्जेस्ट परसेंटेज ऑफ पुअर है। मतलब कहने का मतलब क्या है कि जो पॉवर्टी लाइन है वो वहां, वहां पे बहुत ज्यादा है और उस स्टेट के approximately 39% of the people are in the poverty line, below poverty line. Clear, below poverty line है वहां पे। तो बता सकते हैं आप लोग जी, बता सकते हैं आप लोग बिल्कुल। तो कितने, कौन सी जगह के ऊपर जो है आपका यहाँ पे, अ, देखने को मिलता है सबसे ज्यादा, that is the largest percentage of poor in the Chhattisgarh. Chhattisgarh में आपका जो है कांगेर वैली देखने को मिलता है, national park, Guru Ghasidas. So these are the national parks in the Chhattisgarh, super important part, clear, याद रखना। और उड़ीसा में याद करो Simlipal tiger is a national park, Chilika lake is also there. So answer number B is the correct answer, Chhattisgarh is the right one. So यहां पे देखो छत्तीसगढ़ में सबसे वर्स्ट है, यहां पे पॉपुलेशन देखो आपकी कितनी है, 39.93% है, और बेस्ट फाइव में गोवा सबसे बेस्ट है, क्लियर, ये याद रखो। So this is very very important part. चलिए अगला क्वेश्चन बताइए, अगला क्वेश्चन देखिए, which river basin is shared by more than the 10 states of the India. River basin, ऐसी रिवर बेसिन बताइए जहां पे जो रिवर है वो 10 से ज्यादा स्टेट्स के साथ जो है शेयर होती है। इस क्वेश्चन का मतलब क्या है, देखिए अगर बात करें ओरिजिन का वो अलग है, ठीक है, लेकिन उसकी जो ट्रिब्यूटरीज मिलती हैं आपस में आके उनके साथ मिलके वो रिवर, रिवर बेसिन बना लेती है। अब रिवर बेसिन की अगर हम बात करते हैं तो सबसे बड़ा जो आपकी नदी है वहां पे इंडिया में, that is the Ganga. So Ganga is the river basin जो 10 से ज्यादा स्टेट के साथ जो है शेयर करी जाती है। जैसे कि अगर हम बात करें तो उत्तराखंड से स्टार्ट होती है, यूपी जाती है, बिहार जाती है, झारखंड जाती है और उसके बाद वेस्ट बंगाल जाती है। ये पांच स्टेट तो इस तरीके से सीधी की सीधी हो जाती हैं, क्लियर। लेकिन इनकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो अलग-अलग जगह से आके मिलती हैं, वो जैसे कि आपका हिमाचल प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, एमपी हो जाता है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, एमपी की बात आ गई, हरियाणा आ गया और दिल्ली आ गया। सो ये इनकी ट्रिब्यूटरीज हैं यहाँ पे जो फैली हुई हैं और ये रिवर बेसिन बना लेती है ये। तो इसका मतलब answer number C is the correct answer, that is Ganga is the right one. Ganga के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, ब्रह्मपुत्रा के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। Damodar, Damodar is the sorrow of Sorrow of Bengal, यानी कि बंगाल का शोक इसे कहते हैं। और क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा जो देखने को मिलती है आपको बाढ़ वगैरह दामोदर रिवर के कारण देखने को मिलती है। इंडस की बात करते हैं तो इंडस रिवर आपको पता है कि इसकी ट्रिब्यूटरीज है पांच, और पांच कैसे, झेलम, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज। ये इसको आपको ऐसे ही याद करना है। ये नॉर्थ यहाँ पे है, साउथ यहाँ पे है। नॉर्थ से साउथ रिवर है झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज, जिसमें से रावी, ब्यास, सतलज का पानी जो है इंडिया के पास है, झेलम, चिनाब और इंडस का पानी जो है आपका पाकिस्तान के पास है। और इंडस वाटर ट्रीटी हुई थी 1960 में between the India and the Pakistan, clear. और इंडिया और पाकिस्तान ये इंटरमीडिएट बना था आपका वर्ल्ड बैंक। तो answer number C is the correct answer, Ganga is the right one, Ganga. चलिए अगला आंसर बताइए। क्वेश्चन है कि ऐसी कौन सी कंट्री है जहां पे सबसे ज्यादा जो है आइलैंड्स देखने को आपको मिलते हैं। आइलैंड कहां पे देखने को मिलते हैं? आइलैंड मतलब एक, एक लैंड है और उसके आसपास जो है पूरा का पूरा पानी है, आइलैंड्स। सबसे ज्यादा जो द्वीप हैं वो देखने को मिलते हैं आपको इंडोनेशिया में। तो आंसर इसमें B is the correct answer, Indonesia is the correct answer, Indonesia, super important part, clear. और एक चीज बात करते हैं फिलीपींस की। फिलीपींस में एडीबी बैंक के हेडक्वार्टर हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर हैं, और मनीला में, और मनीला में हमारा एक सेंटर है international rice research centre, international rice research centre भी देखने को आपको मिलता है मनीला में, इंपॉर्टेंट। और यहाँ पे हमारी जाती है कौन सी राइस जाती है हमारी इंडिया की? गोल्डन राइस, जो विटामिन ए के अंतर्गत जो है रिच होती है, गोल्डन राइस, वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर आपसे पूछा कि इंडिया का जो राइस रिसर्च सेंटर है वो कहां पे है, इंडिया का rice research centre that is in the Orissa, Cuttack में, Cuttack Orissa, clear, Cuttack Orissa, super important part. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B is the correct answer, Indonesia is the right one, Indonesia. चलिए जी अगला आंसर बताइए। इंडिया में, वर्ल्ड में, वर्ल्ड में यूरेनियम प्रोड्यूसिंग कंट्री जो है सबसे बड़ी कौन सी है? सॉरी, वर्ल्ड में सबसे ज्यादा जो सैफरन है वो कहां पे प्रोड्यूस होता है? केसर जो होता है सबसे ज्यादा प्रोड्यूस कहां पे होता है? World wide. वर्ल्ड वाइड की बात करते हैं तो प्रोडक्शन सबसे ज्यादा जो होती है वो होती है ईरान में। समझ आया? ईरान, यस, शाबाश, आप सही आंसर दे रहे हैं, Iran is the correct answer, Iran is the right one. और अगर इंडिया में पूछा तो जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा देखने को मिलती है, जम्मू कश्मीर में। और एक एक चीज आपको बता दूं, जम्मू कश्मीर में इसको जीआई टैग है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग है। और सैफरन की अगर हम बात करते हैं तो जो लैंड होती है, जिस लैंड के ऊपर ये उगाई जाती है उसको हम क्या कहते हैं? हाईलैंड्स, और वो होती है करेवाज। करेवाज आर द हाईलैंड्स जहां, जहां पे आपकी सैफरन को उगाया जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D, Iran is the correct answer, Iran, शाबाश।
Iran is the world wide, यहाँ पे पिक्चर क्लियर नहीं है बट अदरवाइज इंडिया जो है आपका Iran is the world wide जो प्रोडक्शन में आता है। अगला बताइए, यूरेनियम, यूरेनियम जो है सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहां पे होती है यूरेनियम के? यस शाबाश, यूरेनियम की प्रोडक्शन जो है सबसे ज्यादा कहां पे होती है? देखिए यूरेनियम की अगर हम बात करें, यूरेनियम हम यूज करते हैं uranium 235 as a nuclear material use किया जाता है, सबको पता है। न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूक्लियर मटेरियल की तरह यूज करते हैं, जो कि आपका फिजन रिएक्शन में काम आता है, विखंडन में काम आता है। ये आपको क्लियर है सबको। यूरेनियम की एक और है जिसका नाम क्या है? Pitch blende. Uranium की ओर है जिसका नाम क्या है? Pitch blende. और पिच ब्लैंड किसकी ओर है? थोरियम की भी ओर है। किसकी? थोरियम की भी ओर देखने को मिलती है। और हमारे इंडिया में थोरियम कहां पे मिलता है? Monazite sand of Kerala. Monazite sand of Kerala में आपको देखने को मिलता है, that is, that is thorium. ठीक है, यूरेनियम की अगर हम बात करें, यूरेनियम डेटिंग भी होती है। यूरेनियम डेटिंग, यूरेनियम डेटिंग कहां पे इस्तेमाल करती है? जो रॉक्स होती हैं उसकी एज को फाइंड आउट करने के लिए हेल्प होती है यूरेनियम में। Super important part, clear again. और यूरेनियम प्रोडक्शन में आ जाओ तो वो है आपका कजाकिस्तान। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B is the correct answer, answer number B. So और कोई पॉइंट रह गया हमारा इसमें यूरेनियम के रिलेटेड? यस, इतना ही है। तो answer number B is the correct answer, that is Kazakhstan is the right one, Kazakhstan. Clear? Yes, Jadugoda mines जो हमारी है इंडिया में उसमें भी मिलती है, बिल्कुल सही। चलिए जी आगे डिस्कस करते हैं। ये देखो कजाकिस्तान नंबर वन और Canada is number two, Australia number three, बाकी तो आपको पीछे ही है, पता ही है सारी की सारी कंट्रीज। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन है 2011 के रिलीजियस ग्रुप के सेंसस के अकॉर्डिंग जो है कौन सी ऐसी, कौन सा ऐसा धर्म है जहां पे लिटरेसी रेट जो है सबसे ज्यादा देखने को आपको मिला। लिटरेसी मतलब पढ़े लिखे जो लोग हैं सबसे ज्यादा देखने को आपको मिले। सो, हमारा 2011 का सेंसस हुआ था। देखिए अगर हम बात करें लिटरेसी रेट की तो आपको पता है कि 74.04% आपका लिटरेसी रेट है पूरे इंडिया का। और सबसे ज्यादा जो कौन सा धर्म है जो सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा है, जो लिटरेसी रेट सबसे ज्यादा है वो है जैन। तो आंसर नंबर क्या बनेगा? D is the correct answer, answer number D. एक क्वेश्चन मेरे दिमाग में यहाँ पे एक क्वेश्चन और भी आता है, क्या कि अगर आपसे पूछा जाए कि जब हमारी सेंसस होता है, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, सेंसस में क्या होता है कि दो तरीके के आपके ध-, मतलब माइनॉरिटीज होती हैं, माइनॉरिटीज जिसे हम कहते हैं अल्पसंख्यक, जिनकी संख्या कम होती है। सेंसस में दो तरीके की माइनॉरिटीज को आपको याद करना है। The one is a linguistic basis, यानी कि एक लैंग्वेज बेसिस के आधार पे, और एक आपकी आती है लिंग्विस्टिक और एक आती है आपकी रिलीजन। धर्म और भाषा के आधार पे हमारे देश में जो है माइनॉरिटीज देखने को मिलती हैं, ये पता होना चाहिए आपको। तो answer number D is the correct answer, Jain is the right one. यहाँ पे देख लीजिए हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, जैन और ये सारे पॉपुलेशन यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे देखो जैन जो पॉपुलेशन है 94.1, 94.9 is in the 2011 census. Clear हो गया आप लोगों को? इसको देखना, देख लेना, इसको स्क्रीनशॉट लेना, स्क्रीनशॉट लेना, क्योंकि ये डेटा जो है हमने लोकसभा की उससे लिया है, लोकसभा की साइट से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following tribes and the state of the state following tribes is not correct. मतलब क्या हो गया कि कुछ ट्राइब्स हैं और कुछ स्टेट्स हैं, उनके साथ कौन सा मैच नहीं करता, कौन सा मैच नहीं करता। यस बता सकते हैं आप लोग जी। तो स्टार्ट करते हैं पहले ऑप्शन से। भिल, भिल जो है गुजरात में होते हैं, ये सही है। और उसके बाद है गदी, that is in the Himachal Pradesh, ये भी आपका सही है, ये भी है। और कोटा तमिलनाडु, कोटा तमिलनाडु सही है। टोडा केरल, ये गलत हो गया। टोडास जो होते हैं ये होते हैं आपके तमिलनाडु में। टोडास कहां पे होते हैं? तमिलनाडु में। तो option number four is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को? Yes clear. और यहां पे केरल में अगर हम बात करें तो यहां पे that is यहां पे जो केरल में देखने को आपको मिलते हैं, बता सकते हैं आप लोग, कुरुम्बाज, कुरुम्बाज देखने को आपको मिलते हैं। सो these are the जो हैं आपकी ट्राइबल स्टेट्स, जनजातियां हैं, यहां पे देखने को मिलती हैं। तो answer number D is the correct answer, Todas, very important question, Todas, answer number D is the right one, answer number D. चलिए जी अगला आंसर बताइए जी। ऐसी सॉइल साइंसेज जिसका हमारे लिविंग बींग्स के ऊपर असर पड़ता हो, कहने का मतलब क्या है, सॉइल का, मिट्टी का लिविंग बींग्स के ऊपर कुछ असर पड़ता हो, तो ऐसी सॉइल साइंस को हमारी कौन सी सॉइल साइंस है ये, तो बता सकते हैं आप लोग कौन सी सॉइल साइंस है हमारी जिसके ऊपर हमारे लिविंग बींग्स के ऊपर असर पड़ता है, उसकी स्टडी को हम क्या कहते हैं, उसकी स्टडी को हम क्या कहते हैं, इडेफोलॉजी कहा जाता है। Answer number B is the correct answer, edaphology, answer number B is the right answer. अगर हम आपसे पूछा जाए कि जो सॉइल होती है, सॉइल की स्टडी को हम क्या कहते हैं, that is पीडोलॉजी। और इसको कंफ्यूज नहीं करना पेडागोजी से। पेडागोजी का मतलब होता है पढ़-, पढ़ने का स्टाइल, पढ़ाने का स्टाइल, सॉरी, क्लियर, यही ध्यान रखना। Answer number B is the correct answer. और यहां पे लिखा हुआ है एंड्रोलॉजी। एंड्रोलॉजी, एंड्रो वर्ड कहीं पे भी यूज होता है, वहां पे मेल लोगों की बात आती है, मेन, ठीक है। यहां पे क्या होता है कि अगर कोई ऐसी बीमारी, ठीक है, जिसका जो, अ, कोई ऐसी बीमारी जिसका हमारे लिविंग बींग्स के ऊपर असर पड़ता हो और, अ, जो कुछ भी ऐसी चीजें जो मैन के रिलेटेड हो और खास करके बीमारी के रिलेटेड हो, तो उसकी स्टडी को हम बात कर कहते हैं एंड्रोलॉजी कहा जाता है। क्लियर हो गया आप लोगों को। एग्रोबायोलॉजी, एग्रो मतलब एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के साथ संबंधित हो गया। एग्रीकल्चर का हमारे लिविंग बींग्स के ऊपर क्या असर पड़ रहा है, that is called आपका एग्रोबायोलॉजी। डेस्मोलॉजी क्या होता है, एक ऐसी स्टडी जिसमें जैसे बोन टू बोन कनेक्ट हो गया, ठीक है, बोन टू आपके, अ, बोन टू बोन कनेक्ट होता है, बोन टू आपके, अ, that is, a, मसल कंटेक्ट होता है। तो इनकी स्टडी जो होती है उसको हम क्या कहते हैं, डेस्मोलॉजी। अदरवाइज आपको पता है कि बोन टू बोन कनेक्ट होता है तो लिगामेंट से कनेक्ट होता है आपका, ठीक है, और बोन टू मसल जो जो कनेक्ट होता है वो टेंडन, यानी कि टेंडन और लिगामेंट की जो स्टडी होती है वो आपकी होती है डेस्मोलॉजी। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है, B is the correct answer, edaphology is the right one, edaphology. चलिए जी अगला आंसर बताइए। Chipko movement, Chipko movement in Uttar Pradesh it is related to, Chipko movement in Uttar Pradesh is related to. देखिए उस टाइम पे उत्तर प्रदेश था जब चिपको मूवमेंट स्टार्ट करी गई थी 1973 में, उस टाइम पे उत्तर प्रदेश था। Otherwise Chipko movement now is in the Uttarakhand, Uttarakhand में थी, ठीक है। उत्तराखंड बना 2000 में था, ये आपको पता होना चाहिए, लेकिन चिपको मूवमेंट 1973 में हो गई थी और ये सुंदरलाल बहुगुणा जी ने स्टार्ट करी थी। सुंदरलाल बहुगुणा जो इसके आ, इस मूवमेंट के लीडर थे, सुंदरलाल बहुगुणा। अब बात करते हैं what is this, कि आपकी किस चीज के लिए थी। It is the prevention of the felling green trees, prevention of the felling of old trees by the unauthorised person, prevention of felling of dead trees by the government agency, planting trees on the private जो है प्लॉट्स। तो इसका आंसर क्या बनेगा? यस, कि ये ग्रीन ट्रीज को जो है, ये हरे भरे ग्रीन ट्रीज को तोड़ने से मना करना, हरे भरे पेड़ों को कटाई को रोकना। So this is was the Chipko movement, जिसमें लेडीज क्या करती थी, लेडीज जाके उसको चिपक जाती थी पेड़ को ताकि वो पेड़ काटे ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? One option is the correct answer, answer number one. एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा कि जैसे हमारा बायोडाइवर्सिटी एक्ट याद कर लो, जो पेपर में पूछे जाते हैं, बायोडाइवर्सिटी एक्ट जो है आपका 2002 का है। इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट अगर हम बात करते हैं तो वो आपका है 1986 का। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की अगर हम बात करते हैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, तो वो है आपका 1972 का, ठीक है। और, और, और कौन से हो सकते हैं, बस इतना ही याद कर लो, ये इंपॉर्टेंट वन है ये, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट वन है, बाकी तो आते रहेंगे जैसे जैसे लेक्चर डिस्कस करेंगे। तो इस तरीके से पेड़ से चिपक जाते थे। So this was a Chipko movement. Clear हो गया आप लोगों को? चलिए जी अगला आंसर बताइए। Richter scale, Richter scale is use to measure, Richter scale जो है वो किस चीज की मेजरमेंट के लिए आपको हेल्प करता है? Richter scale is use to measure, किस चीज की मेजरमेंट के लिए आपको हेल्प करता है? आपको पता है रिक्टर स्केल जो होता है ये magnitude, magnitude of the earthquake को हेल्प करवाता है ये। तो इसका आंसर पहले तो क्या बनेगा, answer number one is the correct answer, भूकंप के लिए। अगर रिक्टर, अगर आपसे पूछा इंटेंसिटी ऑफ द अर्थक्वेक, हमारी अर्थ की जो अर्थक्वेक की इंटेंसिटी होती है वो मेजर करी जाती है मर्कली स्केल से। किससे? मर्कली स्केल से, ये याद रखना, this is very important. Clear. Ocean की डेप्थ लगा लो कि जो भी चीज नीचे डेप्थ को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं sonar method, ultrasonic waves use करी जाती हैं, पराश्रव्य किरणें यूज करी जाती हैं, ठीक है, साउंड नेविगेशन एंड रेंज का मेथड यूज कर लिया जाता है। So this is very important, answer number one is the correct answer, भूकंप is the right one, very important, earthquake.
सो इस तरीके से आपका चीजें को मेजरमेंट करी जाती है यहाँ पे। अर्थक्वेक, अर्थक्वेक को जो मेजर करने वाला ग्राफ होता है उसको हम क्या कहते हैं? सीस्मोग्राफ। और अर्थक्वेक की स्टडी को क्या कहते हैं? सीस्मोलॉजी। ये पता होना चाहिए सारी की सारी चीजें। और अर्थक्वेक क्या होता है? The sudden shaking of the earth, plate tectonic movements आना उससे। चलिए जी अगला आंसर बताइए। हमारी जो इंडिया की टेरिटरी है, सी टेरिटरी, ठीक है, सी टेरिटरी जो है वो कितनी एक्सटेंड हो रखी है इंडिया की, कितनी टेरिटरी एक्सटेंड हुई हुई है हमारे इंडिया की सी टेरिटरी? यस बता सकते हैं आप लोग जी। सी टेरिटरी कितनी हमारी एक्सटेंड हो हुई हुई है? So this is the 12 nautical miles. Answer number B is the correct answer. 12 nautical miles, बिल्कुल सही आंसर नंबर बी। आप में सी लिखा है, डी लिखा है, कोई ए भी लिख रहा है, वो गलत है, तो इसका आंसर सिर्फ और सिर्फ बी बनेगा। 12 nautical miles is the correct answer, 12 nautical mile. और 1 नॉटिकल माइल में कितना होता है? 1 nautical mile is equal to 1.852 kilometre. Clear? तो अप्रोक्सीमेटली जब इसको मेजर मल्टीप्लाई करोगे आप किलोमीटर में, 20 किलोमीटर के आसपास आपको देखने को आपको मिलेगा। सो ये, ये ध्यान रखना, ये मेजरमेंट याद रखना, 1.852 कहते हैं इसको। तो answer number B is the correct answer, 1.852। Clear हो गया आप लोगों को। बाकी आपको पता है कि इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो अगर हम बात करें इसकी तो ये हमारे कोस्टल एरियाज हैं यहाँ पे, ठीक है, ये आपके कोस्टल एरियाज हैं और ये है आपका 6100 किलोमीटर। अगर मैं लक्षद्वीप का एरिया लगा दूं यहाँ पे और अंडमान निकोबार का एरिया लगा दूं तो हमारी कितनी बन जाती है, 7516.6 किलोमीटर का ये पूरा का पूरा जो है ये पार्ट बन जाता है ये, ठीक है, 7516.6 किलोमीटर का ये पूरा पार्ट बन जाता है। अगर हम बात करते हैं कि इंडिया की जो मेनलैंड की बात करें, इंडिया की जो मेनलैंड है वो है 15,200 किलोमीटर, 15,200 किलोमीटर। अगर मैं सपोज करूं कि नॉर्थ की बात करते हैं, नॉर्थ से साउथ की बात करें, बिल्कुल नॉर्थ पूरा इंडिया, तो नॉर्थ नॉर्दर्न मोस्ट आपका पॉइंट है आपका जम्मू कश्मीर, जिसमें आपका पॉइंट है Indira point, sorry Indira Col, that is a northern most point. वहां से यहां पे दैट इज कन्याकुमारी साउथ में, इसका पूरा लेंथ अगर हम बात करें तो 3214 किलोमीटर का पड़ता है। और अगर हम बात करें यहां पे गुजरात की और इधर हम बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश की, तो ये आपका पड़ता है यानी कि ईस्ट वेस्ट पड़ता है 2933 किलोमीटर। ये क्लियर होना चाहिए आपके दिमाग में। So these are very important fact जो पेपर में पूछे जाते हैं और गड़बड़ मत कर जाना। अदरवाइज हमारे इंडिया का पूरा सदर्न मोस्ट पॉइंट क्या है वो यहां पे है, that is called Pygmalion point. Pygmalion point कहा जाता है, जिसे आप इंदिरा पॉइंट के नाम से भी जानते हैं। इंदिरा पॉइंट और पिग्मोलियन पॉइंट, समझ आया आप लोगों को जी।
So this is important. तो आंसर नंबर क्या बनेगा इसका? B is the correct answer. 12 nautical mile is the right one, 12 nautical miles. चलिए जी अगला आंसर बताइए, अगला क्वेश्चन बताइए क्या कहता है। लक्काद्वीप, मिनिकॉय एंड अमनदीवी आइलैंड जो आपके चेंज हो गया था लक्षद्वीप में, तो ये पार्लियामेंट का एक एक्ट पास हुआ था। ये पार्लियामेंट का एक्ट जो पास हुआ था वो कौन सा एक्ट था, ये कौन से एक्ट के अकॉर्डिंग लक्षद्वीप में कन्वर्ट कर दिया गया था। और लक्षद्वीप की अगर मैं बात करता हूं तो लक्षद्वीप की जो कैपिटल है वो है कावारती, कावारती। और लक्षद्वीप जो है हमारे इंडिया में कोरल्स हैं, और कोरल्स हमारे इंडिया में लक्षद्वीप में भी हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड में भी हैं, गुजरात में भी हैं, ठीक है। और सॉरी नॉट गुजरात में वर्ड नहीं यूज करूंगा, अंडमान निकोबार आइलैंड और लक्षद्वीप, और आपके जो हैं gulf of Kutch, gulf of Kutch और gulf of Mannar. So this, these are very very important जो आपको ये देखने को मिलते हैं। सो कोरल्स लक्षद्वीप में और Andaman Nicobar, gulf of Kutch, gulf of Mannar में देखने को मिलते हैं। अब बात यह है कि लक्षद्वीप, मिनिकॉय और अमनदीवी आइलैंड को 1973 के एक्ट के अकॉर्डिंग जो है इसको हमने चेंज किया था लक्षद्वीप में। So this is very very important, 1973। Ji answer number 1 is the correct answer, 1973। इसके दिमाग में मेरे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। Basic structure of the constitution की बात करें, बेसिक स्ट्रक्चर पॉलिटी की अगर हम जाते हैं तो केशव नंदा भारती केस हुआ था, तो वो भी 1973 में हुआ था। और 1973 में ही हमने प्रोजेक्ट टाइगर भी लॉन्च किया था, प्रोजेक्ट टाइगर, ये भी आपको याद रखना, प्रोजेक्ट टाइगर। अब याद रहेंगे आपके दिमाग में, चीजें याद रहेंगी। तो this is the Amindivi, Laccadive and Minicoy. So this is very very important. So this is in the Lakshadweep 1973। चलिए जी अगला आंसर बताइए। देखिए geography में मैंने आपको हमेशा बताया है लोकेशन बेस्ड चीजें, डेफिनेशन बेस्ड चीजें और स्टैटिक चीजें, यही पेपर में पूछी जाती हैं। समझ आया? तो वही चीज आपको याद रखनी है। तो चलिए जी आंसर बताइए। The maximum number of workers are employed in which of the following industry in India. हमारे वर्कर्स जो हैं सबसे ज्यादा कौन सी इंडस्ट्री में काम करते हैं इंडिया में? सबसे ज्यादा वर्कर्स कहां पे काम करते हैं, कौन सी फील्ड में? तो ये फील्ड में है आपकी टेक्सटाइल में। टेक्सटाइल कंपनी में बहुत ज़्यादा जो है लोग हमारे देश में काम करते हैं और मैक्सिमम लोगों का रोजगार जो है यहाँ पे चलता है। और अगर हम बात करें एग्रीकल्चर में तो टॉप मोस्ट पे आती आते हैं, लेकिन दूसरे नंबर पे अगर हम बात करते हैं तो वो टेक्सटाइल में आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो answer number B is the right one. Answer number B, textile is the right one, textile. अगर हम बात करें शुगर की, तो शुगर तो चलो छोड़ो, शुगर का हमने इतना नहीं याद करना, शुगर में इतना याद करो, साइंस का रिलेटेड क्वेश्चन याद करवा देता हूं कि जो हमारी केन शुगर होती है, जो हम नॉर्मल शुगर खाते हैं, तो वो क्या होती है आपकी सुक्रोज, ठीक है। और जो सबसे मीठी शुगर होती है वो होती है फ्रक्टोज।
और ये फ्रूट्स में मिलती है हमें फ्रक्टोज। सुक्रोज जो मिलती है ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज से मिलते हैं। Clear. Glucose is the instant source of energy, तुरंत ऊर्जा का स्रोत जो होता है वो आपका ग्लूकोज होता है। जूट की बात करें, जूट के लिए रेवोल्यूशन था गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन। और वर्ल्ड वाइड की बात करें प्रोडक्शन जो गोल्ड की, जूट की है ये हमारे इंडिया में देखने को मिलती है, एंड then उसके बाद बांग्लादेश। क्लियर, याद रखना। आयरन एंड स्टील प्लांट हमारे इंडिया में बात करें, इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो इंडिया में आपके आयरन एंड स्टील प्लांट जो है सेकंड फाइव ईयर प्लान की बात करें तो यहां पे जो है तीन जगह के ऊपर, राउरकेला, ठीक है, भिलाई, राउरकेला, भिलाई और राउरकेला, भिलाई और, और, और कौन सा है, that is Durgapur, यहां पे स्टार्ट किया गया। ठीक है, दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में, भिलाई जो है आपका छत्तीसगढ़ में, और राउरकेला उड़ीसा में स्टार्ट किया गया। जो दुर्गापुर है ये ब्रिटेन की हेल्प से स्टार्ट किया गया, भिलाई जो है यूएसएसआर की मदद से स्टार्ट किया गया, और राउरकेला जो है हमारा ये हो गया Durgapur is Durgapur is Britain और भिलाई इज यूएसएसआर, और ये जो है हमारा किसकी मदद से, जर्मनी की, वेस्ट जर्मनी की मदद से स्टार्ट किया गया। So this is very important facts जो आपको पता होना चाहिए। तो answer number B is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को। सबसे ज्यादा जो काम मिलता है वो हमें मिलता है that is the textile industry. चलिए अगला आंसर बताइए, अगला बताइए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि इंडिया जो है वो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, यानी कि जिसे हम कहते हैं जनसांख्यिकी लाभांश कहा जाता है। तो अब जनसांख्यिकी लाभांश जो है आपका किसके साथ रिलेट करता है यहां पे, डेमोग्राफिक डिविडेंड। डेमोग्राफिक डिविडेंड की अगर हम बात करते हैं, वो पॉपुलेशन जो हमारी सबसे प्रोडक्टिव है। प्रोडक्टिव का मतलब नॉट इन द मतलब प्रोडक्टिव का मतलब ऐसा नहीं बच्चा पैदा करना, प्रोडक्टिव का मतलब यहाँ पे ये है कि जो हमारे देश की प्रोडक्टिविटी में, हमारे देश की ग्रोथ में, जीडीपी में आपको हेल्प करवाती है, ठीक है। और ये पॉपुलेशन वो है जो हमारे देश के लिए पैसा कमा के दे रही है, that is the productive, that is demographic dividend. और ये ग्रुप जो पॉपुलेशन का है वो क्या है, पंद्रह साल से कम नहीं, पंद्रह साल से चौसठ साल के बीच में, बिल्कुल सही, पंद्रह साल से चौसठ साल वाले जो लोग होते हैं ये हाईली प्रोडक्टिव होते हैं, जो हमारे देश की इकोनॉमी में आपको हेल्प करते हैं, और these are the demographic dividend. Answer number B, ये 65 वाला हो गया, ये नहीं, क्योंकि 15 से पहले डिपेंडेंट होंगे और चौसठ के बाद भी डिपेंडेंट होंगे, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि वो डिपेंडेंट होंगे, हो सकता है कि वो काम भी कर रहे हो, बट अदरवाइज एक जेन्युइन एक मतलब एक कॉमन चीज लेके चल रहे हैं। तो 15 से चौसठ साल वाले सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, डेमोग्राफिक डिविडेंड उसको कहते हैं। तो answer number B is the correct answer, answer number B is the right one. Clear. So ये है जी डेमोग्राफिक डिविडेंड का कॉन्सेप्ट जो इंडिया में सबसे ज्यादा देखने को आपको मिलता है। So this is super important part, clear, याद रखना, पंद्रह से चौसठ साल।
Which of the following is not the correctly match, इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, कौन सी जो चीज़ है वो करेक्टली मैच नहीं है। तो पहले है बेंगुइला करंट जो है साउथ अटलांटिक में है, इमिंगर करंट नॉर्थ पैसिफिक में है, पेरू करंट साउथ पैसिफिक में है, मोजाम्बिक करंट इंडियन ओशन में है। तो इनमें से कौन सा जो है आपकी चीज़ करेक्ट नहीं है, ये पूछ रहे हैं, कौन सी चीज़ करेक्ट नहीं है। समझ आया आप लोगों को? यस। सो यहाँ पे जो चीज़ करेक्ट नहीं है वो कौन सी करेक्ट नहीं है? देखिए जी, बेंगुइला करंट साउथ अटलांटिक में है, याद करने वाली चीज़ें हैं यार एक्चुअली ये, ठीक है। Irminger current is not in the North Pacific, this is in the North Atlantic, North Atlantic. देखिए ये मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये आप मैप से पढ़ तो लेते हैं, लेकिन हमेशा मेरे दिमाग में जब भी मैं पेड कोर्स में भी करवाया है और यहाँ पे भी मैं आपको बता रहा हूँ, ये चीज़ें जितनी आप मैक्सिमम रिवीजन करेंगे, जितने आप मैक्सिमम क्वेश्चन अटैम्प्ट करेंगे, तब जाके चीज़ें याद होंगी। क्योंकि जब ये क्वेश्चन आ गया तो आपने याद किया इमिंगर करंट नॉर्थ अटलांटिक में है, लेकिन इसमें ये जो तीन ऑप्शन है ये भी आपने पढ़ लिए और आपके दिमाग में रहेगा कौन सा करंट कौन से ओशन में है। क्लियर? जैसे कि Benguela South Atlantic, Peru South Pacific, Mozambique Indian. So ये आपको याद रहेंगे। और ऐसे अगर आपने चार पांच और क्वेश्चन याद कर लिए तो मैक्सिमम जो वाटर करंट आपको पेपर में एग्जामिनर पूछता है वो सारे के सारे याद हो जाएंगे, और रिवीजन करेंगे तो ऑब्वियसली बात है सारे के सारे एकदम से याद हो जाएंगे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B. B option is the correct one, और सी भी सही है, डी भी सही है। इसने पूछा था करेक्ट कौन सा नहीं है, तो answer number B is the correct answer, answer number B. चलिए जी, geography में हमेशा याद रखना, geography में हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं लोकेशन बेस्ड, डेफिनेशन बेस्ड, ये सब चीज़ें लोकेशन बेस्ड ज़्यादा चीज़ें पूछी जाती हैं। उसमें क्या होता है, फंडा याद करने का फंडा कम और चीज़ों को रिटेन करना, रट्टा नहीं कहूँगा मैं, लोकेशन देख के आंसर देना, कहाँ पे क्या है समझ के पढ़ना, तब चीज़ें याद हो जाती हैं यहाँ पे। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, which of the following countries is the Kimberley plateau located. जो किम्बरले प्लेटू है ये कहाँ पे लोकेटेड है हमारे? किम्बरले प्लेटू जो पठार है ये कहाँ पे, कौन सी कंट्री में देखने को आपको मिलता है? यस, किम्बरले करंट, बताइए बताइए कौन सी कंट्री में है ये किम्बरले करंट? यस, शाबाश। सो किम्बरले करंट जो है ये देखने को मिलता है आपको ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया के किस किस साइड के ऊपर? वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के ऊपर देखने को हमें मिलता है। और एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा, ऑस्ट्रेलिया में जो ऑस्ट्रेलिया है आपका, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की ईस्टर्न साइड के ऊपर, ईस्टर्न साइड के ऊपर आपका सबसे बड़ा रीफ है Great Barrier Reef. Great Barrier Reef देखने को हमें मिलता है on the eastern side of Australia. Super important question, Great Barrier Reef. और ग्रेट बैरियर रीफ जो है ये कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड एरिया के ऊपर। Queensland, this is super super important question. Great Barrier Reef paper में बहुत बार आता है, कहाँ पे है, समझ आया आप लोगों को? तो आंसर नंबर क्या बनेगा? D is the correct answer. यहाँ पे ध्यान देखिए, किम्बरले माइंस नहीं पूछा गया, किम्बरले प्लेटू पूछा गया है। So Kimberley plateau is the in the Australia, nine specific जो रीजन्स हैं उनमें आपका लोकेटेड है ये। समझ आया आप लोगों को? याद रखें।
क्लियर हो गया जी आप लोगों को? So answer number D is the correct answer. Answer number D, Australia is the correct answer, Australia. So here is the Kimberley, clear, and that is in the Western Australia, ये यहाँ पे। और यहाँ पे लिखा हुआ है क्वींसलैंड, यहाँ पे आपके क्या है, that is the Great Barrier Reef. Super important question, Great Barrier Reef है यहाँ पे। समझ आया आप लोगों को? तो गड़बड़ नहीं करनी पेपर में, ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से समझना है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, टर्की इज लोकेटेड बिटवीन, जो तुर्की है ये कौन सी कंट्री में है, कौन सी जगह के ऊपर, सॉरी कंट्री कह रहा हूँ, कौन से सीज में है, कौन सी जगह के ऊपर जो है आपकी चीज़ जुड़ी हुई है ये, तो मैं आपको दिखाता हूँ। So here is the Turkey. Turkey की जो कैपिटल है that is Ankara. So Turkey is in between the Black Sea, ऊपर नदर्न साइड के ऊपर है, और यहाँ पे नॉर्थ, सॉरी, साउथ वेस्ट में आपको देखने को मिलता है that is Mediterranean Sea. Mediterranean Sea और ब्लैक सी के बीच में है आपका Turkey. So this is very very important part, clear. यहाँ पे देखिए कौन से बनेगा, Black Sea and Mediterranean Sea. तो answer number one is the correct answer. Answer number one, very important question, answer number one is the right one. समझ आया आप लोगों को? Black Sea and Mediterranean, Mediterranean Sea के बीच में देखने को आपको मिलता है। एक चीज आपको और याद रखनी है, यहाँ पे देखिए जी कैस्पियन सी पूछा गया है, यहाँ पे कैस्पियन सी के अराउंड कौन सी कंट्रीज हैं ये याद रखिए, रशिया, रशिया है, और ये आपकी अर्मेनिया है, अजरबैजान है, तुर्कमेनिस्तान है, कजाकिस्तान है। तो these are the surrounding countries, और ईरान है, ईरान भी है यहाँ पे। सो याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए क्या कहता है। शाबाश, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए क्या कहता है। सो क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पेयर ऑफ कॉन्टिनेंट है जो सेपरेट करता है एक दूसरे को पनामा कैनाल से? तो मतलब क्या है कि जो पनामा कैनाल है वो दो चीज़ों के बीच में है। कौन सी दो चीज़ों के बीच में है? सो यूरोप और Africa, Asia and Europe, North America and South America, Asia and Australia. So Panama Canal is in between the, Panama Canal जो है ये कहाँ पे है? पनामा नहर। So here is the Panama Canal. So Panama Canal is in between the North America and the South America. So this is very very important part. North America and South America के बीच में देखने को मिलता है। तो answer number C is the correct answer. Answer number C, Uttar America और दक्षिण अमेरिका के बीच में देखने को आपको मिलता है। Answer number C is the correct answer. Asia और यूरोप में आपकी एक माउंटेन है जिसे हम क्या कहते हैं, सॉरी ये रशिया में है, यूराल, याद रखें, ठीक है। क्लियर हो गया आप लोगों को? चलो ये बताओ, ये मैंने सही बोला है गलत बोला है या कुछ और है? यूराल माउंटेन्स कहाँ पे हैं? Ural mountain between the Asia and the Europe और रशिया एंड द यूरोप? चलो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे यूराल माउंटेन्स कहाँ पे हैं। यूराल माउंटेन्स जो हैं आपकी कहाँ पे हैं?
बता सकते हैं आप लोग? यूराल माउंटेन्स। चलिए यूराल माउंटेन्स। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है स्क्रीन के ऊपर। Which of the following instrument is used to measure the soil water stress? Soil water stress को मेजर करने के लिए जो है वो कौन सी चीज यूज करी जाती है? सॉइल वाटर स्ट्रेस को मेजर करने के लिए कौन सी यूज करी जाती है? अगर मैं फोटोमीटर की बात करूं, फोटो मतलब लाइट, सो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को मेजर करने के लिए। पायरोमीटर की अगर हम बात करते हैं तो हाई टेम्परेचर के मेजर करने के लिए। क्लियर? टेंशनोमीटर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे वाटर मॉइस्चर का जो, वाटर का जो मॉइस्चर है, यस, वाटर मॉइस्चर को, उसका टेंशन क्या है, that is tensionometer. लेकिन वाटर, सॉइल वाटर स्ट्रेस को मेजर करने के लिए जो चीज है that is called psychrometer. तो आंसर इसमें C is the correct answer, psychrometer is the correct one, C option, psychrometer. Yes, very good, answer number C. Tensionometer जो होता है ये मॉइस्चर, सॉइल का मॉइस्चर को कंटेंट को मेजर करने के लिए होती है। लेकिन यहाँ पे एक सेकंड रुकिए, हाँ सॉरी, ये आप सही कह रहे हैं, मैं थोड़ा सा आ, हो जाता है पढ़ाते पढ़ाते कई बार, एक सेकेंड एक सेकेंड रुकिए, ये आप सही कह रहे हैं, tensionometer is a water stress के लिए होता है, बिल्कुल सही। और साइक्रोमीटर जो होता है ये हम मेजर करते हैं humidity, humidity of the air, समझ आया? ह्यूमिडिटी ऑफ एयर को मेजर करने के लिए होता है, बिल्कुल इसमें डी बनेगा, ये डी टिक करो, दोबारा से सही करो। साइक्रोमीटर जो होता है ह्यूमिडिटी ऑफ द एयर को करने के लिए होता है, और ह्यूमिडिटी को मेजर हम और किससे करते हैं, हाइग्रोमीटर से भी करते हैं, हाइग्रोमीटर से भी हम करते हैं, ये आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो डी ही बनेगा। समझ आया आप लोगों को? इतना याद कैसे रखें भाई, इतना याद करना ज़रूरी है और इतना याद करना पड़ेगा आपको। मैं आपको बता दूं, अगर आपने एग्ज़ाम क्लियर करना है तो आपको याद करना पड़ेगा, लोकेशन याद करनी पड़ेंगी ही पड़ेंगी, और ऐसा नहीं है कि कुछ भी जो इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें तो आपको पढ़नी ही पड़ेंगी। समझ आया आप लोगों को? इसका आंसर डी बनेगा, D is the correct answer. चलिए जी अगला बताइए, अनाईमुड़ी पीक जो है ये कहाँ पे है? यस बता सकते हैं आप लोग, ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत बार मैंने आपको बताया है। अनाईमुड़ी पीक कहाँ पे ये लोकेटेड है? अनाईमुड़ी इज लोकेटेड इन, देखिए जी अनाईमुड़ी जो है ये साउथ इंडिया के अंदर जो हमारी वेस्टर्न घाट है, जिसे हम और क्या कहते हैं, सह्याद्रीज कहा जाता है, इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? Anamudi. So this is very important, answer number one is the correct answer. और ये सह्याद्री वही है, वेस्टर्न घाट वही है जहां पे आपकी जो बारिश होती है टकराती है, यहाँ पे monsoon that is south west monsoon टकराती है, और यहाँ पे मॉइस्चर मतलब मॉइस्चर वाली हवा चलती है, यहाँ पे बारिश कर देती है इस जगह के ऊपर, that is Sahyadri.
नीलगिरी माउंटेन रेंज जो होती है ये जहाँ पे आपके ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट आके मिलते हैं और वहाँ पे सबसे ऊंची चोटी है आपकी, वहाँ पे मिलते कहाँ पे, नीलगिरी। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है आपकी दोदा बेटा। इंपॉर्टेंट पार्ट क्लियर हो गया आप लोगों को। और ईस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट की जो ऊंची चोटी है that is Mahendragiri. And Palani range की अगर हम बात करते हैं तो आपको मैंने बताया था कि अगर हम साउथ से नॉर्थ की तरफ आते हैं तो कार्डेमम, अन्नामलाई और पालनी रेंज देखने को आपको मिलती है। अगर आपसे पूछा साउथ से नॉर्थ की तरफ आओ तो that is cardamom, Annamalai और पालनी। कैप वर्ड याद रखना तो ये आपको क्लियर होगा आप। So answer number C is the correct answer, answer number C. चलिए अगला क्वेश्चन बताइए भाई, आएंगे, मैं आपको बता ही रहा हूँ, बता रहा हूँ ना, ये क्वेश्चन आएंगे आपको पेपर में। ये इजी मत समझा करो चीज़ें कि हाँ आपको कुछ भी पढ़ाया जा रहा है, ऐसा नहीं है। कंटेंट जो आपको है ना वो एक नंबर दिया जाता है, चाहे वो यूट्यूब पे हो चाहे वो पेड कोर्स में हो, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is the best suited soil for the cultivation of rice. Rice की खेती के लिए जो आपको सॉइल चाहिए होती है वो कौन सी चाहिए? राइस की खेती के लिए कौन सी सॉइल आपको चाहिए होती है? यस बताइए। देखिए जी, अगर हम बात करें राइस के लिए, वीट के लिए, तो हमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी एलुवियल सॉइल और जलोढ़ मिट्टी, जो हमारे इंडिया के 40% ऑफ द एरियाज में देखने को आपको मिलती है। 40% ऑफ द एरियाज में जो है आपको ये देखने को मिलती है इंडिया के। और ये एलुवियल सॉइल जो होती है आपके फुट हिल्स ऑफ हिमालयाज में देखने को मिलती है। जो हमारे हिमालयाज के फुट हिल्स हैं वहाँ पे जो रिवर्स होती हैं मिट्टी लेके आती हैं और वो बनाती हैं आपकी एलुवियल सॉइल यानी कि जलोढ़ मिट्टी। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो answer number C is the correct answer, answer number C. और राइस की बात करते हैं तो ये आपकी खरीफ फसल है जो कि आपके मानसून सीजन में उगाई जाती है, जहाँ पे बारिश की बहुत ज़्यादा नीड होती है। समझ आया? Answer number C. Laterite soil की बात करें तो यहाँ पे पानी जो होता है वो नीचे तक चला जाता है, जिसे हम कहते हैं लीचिंग। तो लीचिंग का काम इसमें देखने को आपको मिलता है। और इरिगेशन, एक्सेसिव इरिगेशन जो होती है वो लेटराइट सॉइल में देखने को आपको मिलती है, मतलब पानी बहुत ज़्यादा चला जाता है और लीचिंग का प्रोसेस होता है। रेड सॉइल रेड इसीलिए होती है क्योंकि इसके अंदर आयरन देखने को मिलता है। ब्लैक सॉइल इंपॉर्टेंट होती है आपकी कॉटन के लिए, कपास की खेती के लिए, और इसे हम और क्या कहते हैं, रेगूर सॉइल के नाम से जानते हैं। वॉल्केनिक ओरिजिन होता है इसका। तो ये सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। आंसर नंबर क्या बनेगा जी आपका? Alluvial soil is the correct answer, C option. जलोढ़ मिट्टी इज द करेक्ट वन, जलोढ़ मिट्टी। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। यस क्वेश्चन देखिए जी, what is the difference between the local time and the Greenwich time one degree longitude. Longitude मैंने आपको बताया था लंबी लाइन है इस तरीके से, इनको हम मेरिडियंस कहते हैं, और जो जीरो डिग्री वाली होती है उसे हम प्राइम मेरिडियन कहा जाता है, जो ग्रीनविच से क्रॉस करती है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि जीरो डिग्री तो ग्रीनविच हो गया, तो वन डिग्री ये हो गया, तो इसके बीच में जो है कितने टाइम का गैप होता है, एक डिग्री के बीच में फोर मिनट का गैप होता है। तो answer number B is the correct answer, answer number B.
अब हम इंडिया और जो ग्रीनविच मीन टाइम है वो साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट पड़ता है, इसको मल्टीप्लाई बाय फोर करेंगे तो तीन, तीन सौ तीस मिनट बन जाएगा। क्लियर? तीन सौ तीस मिनट बनेगा तो मतलब पाँच घंटे तीस मिनट। It means, it means हम ग्रीनविच से कितना आगे हैं, साढ़े पाँच घंटे आगे हैं। समझ आया आप लोगों को? और ये जो है साढ़े पाँच घंटे हम जीरो, जीरो डिग्री मतलब ग्रीनविच से आगे हैं। और ग्रीनविच क्रॉस करती कहाँ से है, लंदन से क्रॉस करती है। तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि हम लंदन से कितना दूर हैं, साढ़े पाँच घंटे दूर हैं। तो आंसर क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। क्लियर? एक होता है लैटिट्यूड, जो लम-, लेटी हुई लाइनें होती हैं इस तरीके से, एक डिग्री लैटिट्यूड के बीच में कितना गैप होता है, एक सौ ग्यारह किलोमीटर का। ये भी आपको याद रखना है, वन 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 किलोमीटर का। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए क्या कहता है। शाबाश, ये क्वेश्चन आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे, ये आपका होमवर्क है, क्योंकि मैं हमेशा आपको बताता हूँ ना, कभी-कभी मैं आपको होमवर्क देता हूँ क्वेश्चन के लिए, तो ये आपका होमवर्क है, इसको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। ये, अ, क्वेश्चन पढ़ लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, और इसका जो आंसर होगा मैं आपको जो पीडीएफ देता हूँ उसके अंदर भी लिखा होगा, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है, तो पढ़े इसको और आंसर देना। चलिए ये नहीं मैं बताऊंगा। <laughs> अगला देखो, चलिए जी शाबाश, क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, which of the following is indicated by the colour of a star. Star का जो कलर है वो किसके कारण आता है? पह-, पहली बात तो जो स्टार होता है, स्टार जो होता है ल्यूमिनस बॉडी, मतलब चमकदार ल्यूमिनस बॉडी होती है। और स्टार के अंदर जो आपकी एनर्जी आती है वो किससे आती है? न्यूक्लियर फ्यूजन, नाभिकीय संलयन से आती है। और नाभिकीय संलयन यानी कि fusion is very dangerous and the fission, super important part, clear. और कलर जो आता है वो आता है उसके टेम्परेचर से। आंसर नंबर क्या बनेगा? C is the correct answer. Temperature से उसका कलर हमें पता लगता है। आंसर नंबर क्या बनेगा? C is the correct answer. Temperature is the right one, clear. और डिस्टेंस की बात करें तो डिस्टेंस के लिए एक यूनिट याद कर लीजिए, light year. Light year is a unit of distance और one light year is equal to nine point four six into ten raise to power twelve kilometre. और आपका, अ, जो है मतलब मीटर में करेंगे तो nine point four six into ten raise to power fifteen metre बन जाएगा, क्लियर। और स्पीड ऑफ लाइट कितनी आती है? Three into ten raise to power eight metre per second जो है इसकी लाइट आती है। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा? C is the correct answer, C temperature is the right one. चलिए अगला बताइए, ओशन सैलिनिटी जो होती है ये किसके साथ डिपेंड करती है? ओशन सैलिनिटी, लवणता, नमक कितना, अ, जो है इसमें से मैटर करता है, लवणता। देखिए नॉर्मल लवणता कितनी होती है? 35 ग्राम पर सीसी जो है आपकी 35% जो ऐसे भी कह सकते हैं कि आपका स-, अ, ओशन के अंदर जो नमक है वो 35% है। अगर हम बात करें यहाँ पे पानी की, ठीक है, पानी की अगर हम बात करें, जितना पानी आता चला जाएगा वो सेलाइन होता चला जाएगा, इवेपोरेट होगा तब भी आपकी सैलिनिटी वगैरह बढ़ेगी। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस।
जी जी जी, क्लियर हो गया आप लोगों को। और उसके बाद जो है सरफेस सैलिनिटी जो बढ़ जाती है आपके रिवर्स के कारण, पानी के कारण, फ्लैश फ्लो के कारण जो है बढ़ जाती है। Wind also affect the, yes हवा भी बिल्कुल इफेक्ट करती है। पढ़ रहा हूं मैं आपके मैसेजेस वगैरह। और, और बताओ, जो है विंड भी करती है भाई, बिल्कुल करती है। टेम्परेचर मेजर करता है, temperature, density, they are interrelated. Yes, तो लैंड हो सकता है और लैंड तो नहीं हो सकता, पवन, हवा, हवा हो सकती है, नदी, नदी भी हो सकती है। यस, बताओ बताओ बताओ। रिवर, रिवर ओशन सैलिनिटी कह रहे हैं। देखिए रिवर के कारण अगर मैं बात करता हूं तो रिवर से तो वो होती है जैसे कि आपकी कोस्टल एरियाज में होती है, ठीक है, जहां पे आपके कोस्टल एरियाज होते हैं वहां की जो मिट्टी होती है, ठीक है, कोस्ट, अ, मतलब सरफेस के ऊपर सरफेस सैलिनिटी तो हो सकती है, वो आपकी इन्फ्लुएंस होती है fresh water flow from the rivers, जो आपका फ्लो हो रहा है पानी से उसके कारण होती है, जो और पोलर रीजन के अंदर जो है आपकी आइस के कारण होती है। बट यहाँ पे मेरे अकॉर्डिंग जो आंसर बनेगा वो बनेगा आपका विंड। देखिए यहाँ पे दो चीजें हैं, विंड और रिवर। मैं आपको सही बताऊं, विंड और रिवर दोनों ही आएंगे, बी और सी दोनों ही ऑप्शन बनेंगे। समझ आया? मतलब बी और बी और सी दोनों ही ऑप्शन बनेंगे आपके। बी और सी ये दोनों इफेक्ट करते हैं, रिवर भी और विंड भी। जो, अ, कोस्टल सैलिनिटी है वो रिवर करती है, wind also affect the ocean salinity. Clear? Answer number B is the correct answer, answer number B. यहां पे देखो वाटर साइकिल होता है, देखो सैलिनिटी डिक्रीज कर रही है, जैसी रेन हुई यहाँ पे रिवर रन ऑफ हुआ, आइस मेल्ट हुआ तो सैलिनिटी डिक्रीज होने लग गई, ग्राउंड वाटर फ्लो हुआ और यहाँ पे देखो पानी फ्रीज कर गया, वाटर का इवेपोरेशन हो रही है सी वाटर की, तब भी क्या हो रही है, सैलिनिटी को बढ़ाया जा रहा है। सो ये आपको याद रखनी है सारी चीजें। विंड एंड रिवर, अरे भाई अगर नहीं आता होता इस तरीके के क्वेश्चन, एग्जामिनर उसमें चेंज कर देता होता है, एग्जाम में चेंज कर देता है। समझ आया? उसमें क्या होता है कि फिर आंसर किसी को नहीं मिलता, या फिर ऐसे कह देते हैं कि एग्जामिनर ऐसा बोल देता कि बी और सी दोनों ही आंसर सही हैं, जिन बच्चों ने जैसे लगाए होंगे वैसे आंसर आपको मिल जाएंगे, नंबर मिल जाएंगे। यस, अगला बताइए, रेल व्हील फैक्ट्री जो है आपकी कहाँ पे है? रेल व्हील फैक्ट्री जो है आपकी कहाँ पे है, कौन सी, अ, जगह पे है? So that is in the Bengaluru. Answer number C is the correct answer. Bengaluru is also called the space city. अगर आपसे पूछा रेल कोच फैक्ट्री तो that is in the Kapurthala Punjab, Kapurthala Punjab. तो रेल व्हील फैक्ट्री पूछा है तो ये बनेगा आपका that is, yes बिल्कुल सही, कर्नाटक में, कर्नाटक बेंगलोर में। C is the correct answer, C option. ध्यान से ध्यान से ध्यान से, Rail wheel factory that is in the Karnataka वाला पार्ट, बेंगलुरु। चलिए अगला बताइए, गड़बड़ नहीं करनी, गड़बड़ नहीं करनी, ध्यान से, यही एग्जामिनर होता है जो आपके मार्क्स कटवाता है। चलिए जी अगला बताइए, सारगासो सी जो है आपका वो कौन सा है? सारगासो सी जो है आपका कहाँ पे देखने को मिलता है, तो दिखाता हूँ पहले आपको। So here is the Sargasso Sea. So ये आपको देखने को मिलता है नॉर्थ अटलांटिक ओशन में, जहाँ पे आपका गल्फ स्ट्रीम होती है, गल्फ स्ट्रीम, कैनरी करंट, ठीक है, और जो है आपका गल्फ स्ट्रीम हो गया, कैनरी करंट हो गया, और, और कौन सा करंट होता है यहाँ पे आप बताएँ? नॉर्थ अटलांटिक ओशन करंट हो गया आपका, नॉर्थ अटलांटिक ओशन करंट के कारण बनता है। और बताइए, yes one more is north equatorial current, north equatorial current के कारण। ये याद रखना, ये पेपर में पूछा जाएगा कि साउथ जो सारगासो सी है ये कौन से वाटर करंट के कारण बनता है, ये भी पूछा जाता है। ये चारों करंट के कारण, Gulf Stream, Canary, North Atlantic and North Equatorial current के कारण बनता है। तो यहाँ पे जो आंसर बनेगा सारगासो सी का वो बनेगा अटलांटिक ओशन, क्योंकि अटलांटिक ओशन में नॉर्थ साइड के ऊपर आपका बनता है सारगासो सी, और ये एक ऐसा सी है जिसकी कोई बाउंड्री नहीं है। तो आंसर नंबर क्या बनेगा, ए। और अटलांटिक ओशन एक ऐसा ओशन है जो आपका सबसे ज़्यादा बिजिएस्ट ओशन है, क्योंकि सबसे ज़्यादा ट्रेड वगैरह यहाँ पे देखने को मिलता है। एक इंडियन ओशन ऐसा ओशन है जो किसी कंट्री के नाम के ऊपर है, बट ऐसा इसका मतलब नहीं है कि इंडिया का है। पैसिफिक ओशन सबसे बड़ा, सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ा जो है आपका ओशन है, सबसे जो है बड़ा पैसिफिक ओशन आ गया। पैसिफिक ओशन की जो आपकी ring of fire, ring of fire देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे अर्थक्वेक और अर्थक्वेक वगैरह आता रहता है और प्लस वॉल्केनो वगैरह आते रहते हैं। आर्कटिक ओशन की बात करते हैं तो यहाँ पे साइबेरिया, साइबेरिया एक रीजन है जहां पे आपके कॉन्टिनेंटल शेल्फ बहुत बड़ी है। क्लियर, ये याद रखना। आर्कटिक में आपको और बताना चाहूंगा, आर्कटिक ओशन में हमारा एक रिसर्च स्टेशन है हिमाद्री, इंडिया की तरफ से। ऐसा ही अगर आपसे पूछा अंटार्कटिक में कौन सा है, अंटार्कटिक में है हमारा दक्षिण गंगोत्री, भारती और मैत्री, ये आपके रिसर्च स्टेशन है यहाँ पे। अंटार्कटिक और आर्कटिक के रिगार्डिंग एक दिमाग में क्वेश्चन और आता है, national centre for national centre for polar ocean research, polar ocean research जो है हमारा हेडक्वार्टर कहाँ पे है, गोवा के अंदर हेडक्वार्टर है। गोवा को हमने पोर्तुगीज से आज़ाद करवाया था 1961 में, और operation was operation Vijay, operation Vijay, ये याद रखना। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, A option, Atlantic Ocean is the correct answer, Atlantic Ocean. चलिए जी, अगला बताइए, what is the name of the disputed coastal area located far from the Gujarat coast in between the India and Pakistan? India और पाकिस्तान के बीच में एक हमारा कोस्टल एरिया है जो डिस्प्यूटेड है और मतलब यहाँ पे गड़बड़ भी चलती रहती है, लड़ाइयाँ वगैरह भी चलती रहती हैं, तो कौन सा पार्ट है हमारा? यस बता सकते हैं आप लोग। रैन ऑफ कच्छ में लोकेटेड है ये, ध्यान रखना, रैन ऑफ कच्छ में, ना के खंब, खंबात में, ना ही कैम्बे में। So that is in the Rann of Kutch, Rann of Kutch वाला पार्ट है and that part is called Sir Creek. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Sir Creek is the right one, answer number B is the correct one. Yes Sir Creek, clear हो गया आप लोगों को। गल्फ ऑफ खंबात में हमारी चार नदियां गिरती हैं जो कि एस्चुरी बनाती हैं। आप बता सकते हैं कि कौन सी नदियां एस्चुरी बनाती हैं? नर्मदा, माही, ताप्ती और Sabarmati. So these are very important fact, clear, याद रखें। Answer number B is the correct answer. Sir Creek is the right one. Here is the Sir Creek, here is the Sir Creek, water war. चलिए जी अगला आंसर बताइए। Which of the following is known as the Sahyadri mountains? ये तो बता दो, ये तो आपको मैंने बताया था। सह्याद्री माउंटेन्स किसे कहते हैं, ये अभी आपको बताया था। ये कहा जाता है वेस्टर्न घाट को, जिसकी सबसे ऊंची चोटी है कौन सी? अनाईमुड़ी। और प्लस वेस्टर्न घाट के ऊपर हमारी रेनफॉल होती है, साउथ वेस्ट मानसून रेनफॉल करती है यहाँ पे। जो पर्वतों से टकरा के रेनफॉल होती है उसे हम क्या कहते हैं? ओरोग्राफिक रेनफॉल, जो कि इंडिया में सबसे ज़्यादा होती है, ओरोग्राफिक रेनफॉल, याद रखें। सतपुड़ा और विंध्यास के बीच में एक रिवर बहती है, that is called Narmada, जो कि आपके बनाती है estuary between the, in the Gulf of Khambhat, Arabian Sea में। नर्मदा जो है ब्लॉक माउंटेन्स और रिफ्ट वैली का पार्ट बनाती है between the Narmada, between the Satpura and the Vindhyas, very important part, clear. और नर्मदा जो है आपके जबलपुर में ये फॉल बनाती है, मार्बल फॉल जिसे हम कहते हैं, क्लियर, धुआंधार फॉल जिसे हम कहा जाता है, याद रखें, इंपॉर्टेंट है। और ईस्टर्न घाट बता दिया है। शिवालिक रेंज जो हमारी हिमालयस की रेंज है, वहाँ पे शिवालिक रेंज भी आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने फैक्ट आपको बता दिए, Western Ghat is the correct answer, Western Ghat. और ये वाला जो पार्ट है आपका, ये वाला जो पार्ट है वेस्टर्न घाट वाला, ये और क्या है, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी है ये, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स, क्लियर, ये याद रखें। क्लियर हो गया आप लोगों को? So this is a Western Ghat. चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए। ऐसे क्वेश्चन पेपर में जब आ जाते हैं ना तो आपको पता नहीं लगता कि क्या करें, ठीक है। चलिए जी क्वेश्चन देखिए जी क्या कहते हैं, what is the capital of Rwanda. अब इस तरीके का क्वेश्चन तब आपको पेपर में पूछा जाता है जब कोई न्यूज़ में चल रहा हो, बट इसमें हम याद करेंगे। सो रवांडा की कैपिटल कौन सी है? That is Kigali. ये क्वेश्चन तब आता है आपको जब आपकी करंट, अ, मतलब करंट में कोई चीज़ चल रही हो। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस। और Bogota, Bogota is the capital of Colombia.
और बताओ ये लिब्रेविल, लिब्रेविल जो है ये कहाँ की कैपिटल है? यस, गैबॉन। और ये कोपेनहेगन, कोपेनहेगन तो बता दो, ये तो करंट में आता ही रहता है नाम, बहुत ज्यादा नाम आता है न्यूज में। So this is the capital of Denmark, Denmark. So इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? B, B option is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को? B, Kigali is the correct answer. So here is the Kigali, super important part. चलिए अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए, शाबाश। The latitude which passes through the Sikkim also passes through, जो सिक्किम से लाइन क्रॉस करती है वो किस और से जगह से भी क्रॉस करती है? जो लैटिट्यूड क्रॉस करता है सिक्किम से और कहां पे क्रॉस करता है? यस, बिल्कुल, सिक्किम जो है आपका अक्रॉस 27 से 30 डिग्री के बीच में आपका सिक्किम वाला पार्ट पड़ता है। और ऐसा ही आपका जो राजस्थान वाला पार्ट है ये पड़ता है 23 डिग्री से 30 डिग्री के बीच में। और बाकी हिमाचल बहुत ऊपर चला जाता है, हरियाणा भी उसी के आसपास है, उत्तराखंड भी उसी के आसपास है। तो इसका मोस्ट प्रोबेबली जो आंसर है वो है Rajasthan. Answer number B is the correct answer. Rajasthan बिल्कुल सही आंसर है। Answer number B is the correct answer, बिल्कुल सही answer number B Rajasthan. Sikkim की मैं बात करना चाहूंगा, सिक्किम हमारे भारत की पहली ऑर्गेनिक स्टेट है। Sikkim open defecation free state है, खुले में शौच ना करने वाली पहली स्टेट आपकी सिक्किम बनी थी। सिक्किम को भारत का पार्ट बनाया गया था 1975 में। 36 अमेंडमेंट एक्ट 1975 द्वारा इंडिया की फुल फ्लैज स्टेट जो बनी थी वो थी सिक्किम। और ये 22वां राज्य बना था हमारे इंडिया का, आज़ाद भारत का 22वां राज्य। तो answer number B is the correct answer. यहाँ पे देखिए ये आपकी क्रॉस करती है यहाँ पे ऐसे, क्लियर, ये याद रखें राजस्थान से क्रॉस करती है। चलिए जी अगला आंसर बताइए। राइसीनिया हिल्स जो है आपकी कहाँ पे हैं? राइसीनिया हिल्स, राइसीनिया हिल्स कहाँ पे हैं? ये दिल्ली में है, इंडिया में है, जहाँ पे आपका राष्ट्रपति भवन जो है सिचुएटेड है वहीं पे आपकी राइसीनिया हिल्स हैं। तो answer number one is the correct answer. Answer number one, जहाँ पे राष्ट्रपति भवन स्थित है वहीं पे हमारी क्या है, राइसीनिया हिल्स। तो answer number one is the correct answer, answer number one. So ये था क्वेश्चन राइसीनिया हिल्स। आपने देखी होगी, फोटोज भी खिंचाई होंगी आप लोगों ने ऐसी यहाँ पे आके। चलिए अगला आंसर बताइए, राइसीनिया हिल्स। चलिए अगला आंसर बताइए जी क्या कहता है। In north east India the river flows out of the country is, north east India के अंदर जो है आपकी कौन सी रिवर जो है फ्लो करती है यहाँ पे? देखिए जी कोसी रिवर की अगर हम बात करते हैं तो आपको पता है Kosi river is also the sorrow of Bihar, Bihar का शोक कहा जाता है, तो ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया में नहीं आती। Ganga is in the Uttarakhand, Uttarakhand में देवप्रयाग से स्टार्ट होती है, that is between the Bhagirathi and Alaknanda जहाँ पे मिलते हैं वहां से स्टार्ट होती है, गंगोत्री ग्लेशियर से। गंडक इसकी ट्रिब्यूटरी है गंगा की, तो ये भी नहीं, तो एक ही रहेगी, that is Brahmaputra. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, A is the correct answer, Brahmaputra, answer number A. अब ब्रह्मपुत्रा जो है यहाँ पे देखिए तिब्बत से यारलंग सैंगपो के नाम से स्टार्ट होती है और यहाँ पे ग्लेशियर है that is Chemayungdung glacier, Chemayungdung glacier यहाँ से स्टार्ट होती है। जैसे यहाँ से स्टार्ट हुई, यहाँ पे ये आई अरुणाचल प्रदेश से, यहाँ से एंटर करती है, नामचा बारवा को क्रॉस करती है, नामचा बारवा को क्रॉस करती है and Namcha Barwa is the eastern anchor of Himalayas, eastern boundary के ऊपर पड़ता है। और ये अरुणा ये अरुणाचल प्रदेश से क्रॉस करी और यहाँ पे आके ये गिर जाती है आपकी गंगा और ब्रह्मपुत्रा मिलते हैं और गिर जाती है ये बे ऑफ बंगाल में और बनाती है सुंदरबन डेल्टा, इंपॉर्टेंट। लेकिन ब्रह्मपुत्रा रिवर यहाँ पे असम में एक आइलैंड बनाती है जिसे हम और क्या कहते हैं, मजूली आइलैंड। अब मजूली आइलैंड जो है ये कौन कौन सी रिवर्स बनाती है, ब्रह्मपुत्रा तो है ही है, सुबानसरी हो गई है यहाँ पे, क्लियर, और ये लोहित हो गई, क्लियर, ये याद रखना। सो these reverse ये मेक करती हैं क्या, that is आपका जो है मजूली आइलैंड, क्लियर। सुबानसरी होगी, लोहित होगी, Dihang, Dibang, Kameng, so these rivers makes the that is Majuli island, very important, clear. यहाँ पे देखो गंगा स्टार्ट हो रही है, गंगा स्टार्ट हुई यहाँ पे और गंडक इसकी ट्रिब्यूटरी है यहाँ पे गंगा की, क्लियर। यमुना ट्रिब्यूटरी है, ये आपकी मिलती है इलाहाबाद से, क्लियर, ये याद रखना, इलाहाबाद में मिलके आगे स्टार्ट हो जाती है। So this is very important, clear. ये देखो कोसी रिवर है यहाँ पे, the sorrow of Bihar. चलिए जी अगला आंसर बताइए, ये क्वेश्चन भी आप इजीली बता देंगे, ये क्वेश्चन भी आप इजीली बता देंगे, मैंने अभी आज के एक्सप्लेनेशन में भी समझाया था आपको। यस जी, रेड सॉइल जो है रेड कलर इसीलिए होता है, किस लिए होता है भाई, रेड कलर कहीं पे भी आता है हमेशा आयरन देखने को आपको मिलता है वहां पे, आयरन के कारण। और ये रेड सॉइल जो है मेनली हमें तमिलनाडु वाले एरिया के आसपास देखने को आपको मिल जाती है। Yes, this is very very important, clear, Tamil Nadu के एरिया के आसपास देखने को मिलती है। आंसर नंबर सी। सो यहाँ पे देखिए the iron salt gives the colour reddish colour, clear हो गया। यहाँ पे क्या होता है, ऑर्गेनिक मैटर जो सॉइल के अंदर होता है वो ब्रेकडाउन होता है आपका, और प्रॉपर तरीके से जो पर्टिकुलर कलर प्रोवाइड करते हैं रेड कलर के अंदर आयरन देखने को हमें मिलता है।
In which of the following places the electrical power is produced, इनमें से कौन सी ऐसी जगह है जहां पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करी जाती है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करी जा रही है, तो इसमें आपका वो जो है हाइडल पावर प्रोजेक्ट होगा जिसमें इलेक्ट्रिसिटी पावर प्रोड्यूस करी जा रही है, वो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो ये कौन सा है, मैतूर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, D is the correct answer, Mettur. Clear हो गया आप लोगों को जी, मैतूर, क्लियर। और ये आपका थर्मल और हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, और ये है कहाँ पे, that is in the Tamil Nadu, that is in the Tamil Nadu. पर लेकिन ध्यान रखना ये जो बाकी लोकेशंस हैं इनके ऊपर भी पेपर में बहुत क्वेश्चन आते हैं। तूतीकोरिन की अगर मैं बात करता हूं तो वी वी ओ चिदम्बरम पिल्लाई,
V O Chidambaram Pillai port है, ये हमारा बंदरगाह है जहां से एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है। ये भी कहाँ पे है आपकी, that is in the Tamil Nadu. Clear हो गया आप लोगों को। और इनोर की अगर हम बात करते हैं, इनोर, इनोर को हम और क्या कहते हैं, काम, आ, कामाराजार जो है पोर्ट कहा जाता है। ये भी कहाँ पे है आपका, that is in the Coromandel coast, Chennai के पास। क्लियर, कामाराजार पोर्ट कहा जाता है इसको। क्लियर। और यहाँ पे जो लिखा हुआ है नेवेली, नेवेली जो है ये जो है ये आपकी कोल माइंस हैं। कहाँ पे हैं ये कोल माइंस, बता सकते हैं आप लोग? कोल माइंस कहाँ पे हैं? तमिलनाडु में। अगेन ये सारी जगहें जो हैं ये तमिलनाडु में हैं, लेकिन क्वेश्चन क्या था, हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर का था और तो, सॉरी इलेक्ट्रिक पावर का था, तो उसमें यहाँ पे मैतूर में आपकी इलेक्ट्रिसिटी पैदा करी जाती है। लेकिन बाकी लोकेशंस के ऊपर अलग अलग चीज़ें हैं। एनोर आपका पोर्ट है, कामाराजार पोर्ट कहा जाता है, तुतीकोरिन भी पोर्ट है, वीओ चिदम्बरम पिलाई कहा जाता है, Neyveli is the coal mines in the Tamil Nadu. Clear, ये ध्यान रखना। Yes, answer number D is the correct answer, answer number D. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, शाबाश। अगला क्वेश्चन बताइए फटाफट, शाबाश। हम्म, which country is the most productive country of raw jute? जो रॉ जूट होता है ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है, सबसे ज़्यादा कहाँ पे देखने को मिलता है इन कंट्रीज में से? बांग्लादेश, पाकिस्तान, म्यांमार और इंडिया। सो, पहली बात तो ये जो है इंडिया में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन है इसकी, that is the raw raw jute की। और जूट की अगर हम बात करते हैं तो इसको गोल्डन फाइबर के नाम से भी जानते हैं, गोल्डन फाइबर। और अगर आपसे पूछा जाए कि गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन किसके लिए था, तो आप कहेंगे जूट की प्रोडक्शन के लिए था। और इंडिया में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होती है वेस्ट बंगाल में, ये भी ध्यान रखना है। जूट की अगर हम बात करते हैं तो ये बना होता है सेलुलोज और लिग्निन से, सेलुलोज और लिग्निन से बना होता है jute. This is also very very important point. Clear हो गया आप लोगों को? Yes, and this is also the cash crop. Yes, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, this is also the cash crop, जिसको बेच के तुरंत पैसे आपको मिल जाते हैं। समझ आया आप लोगों को? अगर आपको थोड़ा सा और डिटेल में जाता है तो ये पूछा जा सकता है कि ये जूट प्रोडक्शन जो होती है वो, आ, उस जो पेड़ है उसके कौन से हिस्से से होती है? Bark, bark of the stem से होती है। समझ आया? बार्क ऑफ द स्टेम से होती है, तो ये ध्यान रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया? So India, India is the correct one, India. चलिए जी अगला आंसर देखिए जी क्या है।
क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, Which of the following countries contributes most to the world diamond disaster? World diamond disaster मतलब सबसे बड़ा योगदान जो है डायमंड प्रोडक्शन में इस कंट्री का है। तो ये कौन सी कंट्री है आप बता सकते हैं? यस, कौन सी कंट्री में सबसे ज़्यादा जो है डायमंड प्रोडक्शन देखने को मिलती है? Japan, South Africa, Russia, US. देखिए अगर हम बात करें तो आपने डायमंड माइंस बहुत सारी पढ़ी होंगी जो साउथ अफ्रीका में हैं, लेकिन अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो है वो है रशिया की। रशिया, रूस सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन हमें देता है डायमंड के मामले में। तो आंसर नंबर क्या बनेगा? C is the correct answer. आप में से काफ़ी लोग जो हैं इसमें साउथ अफ्रीका टिक कर रहे होंगे। साउथ अफ्रीका में डिफरेंट माइंस हैं जो फेमस माइंस हैं, लेकिन पूरे वर्ल्ड वाइड की प्रोडक्शन में अगर हम बात करें तो Russia is the number one. Clear हो गया? रशिया नंबर वन पे आता है, ये ध्यान रखना। क्लियर। और दूसरी बात अगर हम बात करते हैं डायमंड के रिलेटेड, तो डायमंड जो है ये आपका, आ, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कार्बन है, पूरा प्योर शुद्ध है कार्बन में। डायमंड की अगर हम बात करें तो ये हार्डेस्ट, नेचुरल हार्डेस्ट सब्सटेंस है। और, अ, डायमंड की और बात करते हैं तो आपको देखता होगे, देखते होगे कि इसमें शाइनिंग आती है डायमंड में। तो शाइनिंग क्यों आती है? So this is the, uh, total internal reflection का फिनोमिना, कि अंदर लाइट गई और अंदर ही अंदर चल रही है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का फिनोमिना आता है। तो answer number C is the correct answer. Answer number C, Russia is the right one, Russia. Yes बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, जो है इंडिया, ये बच्चे ने बहुत आंसर, बढ़िया आंसर दिया है कि हमारे इंडिया में डायमंड माइंस कहाँ पे हैं, तो वो है पन्ना माइंस। पन्ना माइंस, ये पन्ना माइंस हैं कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। और हमारे देश में पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व है, यही मध्य प्रदेश में पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व अभी हमारा जो है, आ, जो है आपका that is the thirteenth जो है आपका बायोस्फीयर रिजर्व बना था, ठीक है। और हाँ, जो आपका सॉरी ट्वेल्थ, ट्वेल्थ या थर्टींथ, ट्वेल्थ, करेक्ट मी अगर मैं गलत हूँ, बारहवां बना था या तेरहवां बना था आपका जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस मिला था, मतलब मैन एंड बायोस्फीयर में बारहवां था I think, I am not, मतलब कंफ्यूजन चल पड़ी दिमाग में एकदम से। ओके, सो बताएंगे आप लोग कि पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो बारहवां बना था या तेरहवां बना था जो उसके अंदर बना था? यस ट्वेल्थ, यस बिल्कुल ट्वेल्थ, बिल्कुल ट्वेल्थ। देखिए मैं, मैं हमेशा आपके साथ जब डील करता हूँ तो ये चीज़ें होती हैं, एक, अ, रिलेशन बना के चीज़ें होती हैं, क्योंकि क्वेश्चन क्या होता है कि जैसे अभी मैंने बोला, ठीक है, तो ये ऑलरेडी मैंने पढ़ाया हुआ है, आपको ही पता है, और आपको ये पता है कि मैं कुछ लेक्चर याद करके नहीं आता। हाँ ये होती हैं चीज़ें कि हाँ ये क्वेश्चन है, ये मतलब है, ये मतलब है, बाकी चीज़ें जो इंटररिलेटेड होती हैं कभी भी हम याद करके नहीं आते, और कभी मैं तो बिल्कुल नहीं याद करके आता, और ये यहीं पर आके बनती हैं, कुछ भी बन जाता है, आपको भी पता है, ठीक है। तो ये ट्वेल्थ थर्टीन्थ ये वाला कंफ्यूजन आ गई एकदम से दिमाग में, सो इसीलिए मैंने आपसे पूछा क्योंकि आप लोग जानते हैं चीज़ों को, क्योंकि मैंने आपको बार बार रिपीट करवाया हुआ है। यस ट्वेल्थ, ट्वेल्थ बायोस्फीयर रिजर्व, तो answer number C is the right one. चलिए जी अगला, अगला क्वेश्चन देखिए।
अगला क्वेश्चन देखिए जी, गोरेवाड़ा लेक जो है ये कहां पे स्थित है? Yes, Gorewada lake, Gorewada lake is located in, शाबाश बताइए फटाफट। गोरेवाड़ा लेक जो है ये कौन सी जगह पे देखने को मिलती है, बता सकते हैं आप लोग कौन सी जगह के ऊपर? यस बिल्कुल सही, तो this is in the Nagpur, Nagpur के अंदर देखने को आपको मिलती है, that is Gorewada lake. सिर्फ याद करें और ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। So answer number D is the correct answer. Just इतना ही आपको पढ़ना है और कुछ ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, बस लोग लेक का नाम याद कीजिए, that's it. और चिलिका लेक कहाँ पे है? चलो मैं आपको दो तीन लेक्स के नाम बताता हूँ, आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। चिलिका लेक बताइए आप कहाँ पे है, ठीक है। और, और, और आपको पूछे जाते हैं that is, uh, Chilika lake पूछ ले, सांबर लेक बताइए कहाँ पे है, ठीक है। वुलर लेक बताइए कहाँ पे है आपकी। और अगर इनके बारे में कुछ एडिशनल फैक्ट्स आपको पता है वो भी कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे आप लोग, ठीक है। चलो इतने तीन ही देख लो, और अगर कुछ और एक्स्ट्रा ऐड हुआ तो मैं बताऊंगा, ठीक है। मतलब क्वेश्चन भी पूछूंगा आपसे और भी, और भी चीज़ें, तो इन, इन तीनों चीज़ों के बारे में आप बताएंगे। यस, वाह जी वाह, बढ़िया। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, What is the name of the southern most hill range in India? सबसे जो दक्षिण वाली आपकी हिल रेंज है, पर्वतमाला है, इनमें से कौन सी है? सबसे दक्षिण में पर्वतमाला जो है वो कौन सी है पूरे साउथ इंडिया में? अगर मैं बात करता हूँ ये पूरा साउथ इंडिया ये, और मैंने आपको बताया था कि ये आपको याद कैसे करना है, यहाँ से कैप वर्ड से याद करना है। किससे? कैप वर्ड से। कार्डेमम और Annamalai, that is cardamom, Annamalai and Palani hills. तो ऐसे तो साउथ मोस्ट में कौन सी आ जाती हैं? That is cardamom hills is the correct answer. Cardamom hills, cardamom hills is the right one. Clear हो गया आप लोगों को। और ये केरल और तमिलनाडु के बीच में देखने को आपको मिलती है। तो ये जो है एक्चुअली ये इसका दूसरा नाम भी पूछा जाता है, that is येला मेला। अगर आपसे पेपर में आ गया तो पता होना चाहिए येला मेला इसका दूसरा नाम होता है। क्लियर हो गया आप लोगों को। अब बाकी जो पॉइंट्स हैं उसमें भी देखिए, जो नीलगिरी हिल्स हैं इसे हम और क्या कह देते हैं, ब्लू माउंटेन के नाम से जानते हैं। किसे? ब्लू माउंटेन के नाम से जानते हैं। और ये वो पॉइंट है जहां पे आपके वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट आके मिलते हैं। वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट आके मिलते हैं, तो that is called Nilgiri hills वाला पार्ट। क्लियर। नीलगिरी हिल्स की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? That is Doddabetta. Nilgiri hills की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? That is Doddabetta. समझ आया आप लोगों को? यस, बिल्कुल सही, क्लियर। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं नल्ला मलाई हिल्स की, नल्ला मलाई हिल्स जो हैं ये दो जगह के बीच में है, एक है आंध्र प्रदेश में और एक है तमिल जो है तेलंगाना के बीच में, ठीक है। सो बस इतना पढ़ना है। Nallamalai hills is in between the Andhra Pradesh and the Telangana. और इधर अगर हम बात करते हैं अन्नामलाई हिल्स की, तो अन्नामलाई हिल्स जो है आपका जो है ये वेस्टर्न घाट का पार्ट बनता है। और अगेन अन्नामलाई हिल्स जो है आपके तमिलनाडु और तमिलनाडु और कर्नाटक, सॉरी तमिलनाडु एंड केरल के बीच में देखने को आपको मिलती हैं, जो मैंने अभी आपको बताया था। समझ आया आप लोगों को? और अन्नामलाई हिल्स को और क्या कहते हैं आप लोग? एलिफेंटा हिल्स, एलिफेंटा हिल्स भी कहा जाता है। और इसमें कंफ्यूज मत आना, Elephanta hills is Anna, Annamalai, that is in the Kerala and Tamil Nadu. और अगर आपसे पूछा एलिफेंटा केव्स, एलिफेंटा केव्स पूछ लिया तो वो है महाराष्ट्र में, ये ध्यान रखना, ठीक है। एलिफेंटा हिल्स जो इसकी, आ, इसको कहते हैं अन्नामलाई को, Tamil Nadu and Kerala, and Elephanta caves पूछ लिया तो महाराष्ट्र आंसर बन जाएगा, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत हो जाना पेपर में। समझ आया आप लोगों को? जी जी जी, क्लियर हो गया आप लोगों को? चलें आगे, चलिए। सो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे अब लोकेशन देख लो, कार्डेमम हिल्स यहाँ पे हैं बिल्कुल सदर्न मोस्ट, नीलगिरी ये आ गई, ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट वाले पॉइंट जहाँ पे ये दोनों जुड़ते हैं, ठीक है। और बाकी ये थार डेजर्ट है आपका सबसे बड़ा डेजर्ट है, अरावलीज हैं, the old fold mountains, Vindhyas and Satpura हैं जिसमें बीच में आपकी कौन सी रिवर जाती है, नर्मदा, ब्लॉक माउंटेन्स का पार्ट बनाती है और जो है ये गिर जाती है यहाँ पे, that is the, that is in the Arabian Sea, ठीक है। छोटा नागपुर प्लेटू है यहाँ पे, गैरो खासी जयंतिया हिल्स हैं मेघालय में, और सुंदरबन है यहाँ पे, सुंदरबन इज़ अ लार्जेस्ट जो है डेल्टा और सबसे बड़ा मैंग्रोव है यहाँ पे, और गंगा रिवर और ब्रह्मपुत्र रिवर से डेल्टा बनता है यहाँ पे। And this is the Eastern Ghat, Eastern Ghat इस साइड पे आ गया, वेस्टर्न घाट इस साइड पे आ गया, ये सब चीज़ें आपको पता है, ठीक है। And the Himalayas, Himalayas are the upper most, Himalayas are the youngest fold mountains in the world, youngest fold mountain, clear, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए, अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, Which of the following factor is responsible for low rainfall in the eastern slope of the Western Ghat? Question ध्यान से समझिए क्या कह रहा है। ये इंडिया का साउथ मोस्ट पार्ट जस्ट समझने के लिए, ठीक है। तो this is the Western Ghat, ये आपका वेस्टर्न घाट है जिसे आप सह्याद्रीज कहा जाता है। अब वेस्टर्न घाट का ये वाला हिस्सा वेस्टर्न हो गया और ये वाला हिस्सा आपका ईस्टर्न हो गया, समझ आया? अब इसको थोड़ा सा और समझाते हैं आपको समझाने के लिए, और अब है थोड़ा सा बड़ा हिस्सा, ये है आपका सह्याद्री यानी कि वेस्टर्न घाट वाला पार्ट आ जाता है, ठीक है। और अगर मैं इसका ही वेस्टर्न हिस्सा लूं वो ये हो गया और इसका ईस्टर्न हिस्सा ये हो गया। क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो वेस्टर्न घाट है वो ईस्टर्न साइड के ऊपर बारिश क्यों नहीं करता, बारिश क्यों नहीं होती, वेस्टर्न घाट के वेस्टर्न हिस्से के ऊपर ही सबसे ज़्यादा बारिश क्यों होती है। अब एक चीज़ है कि यहाँ से आपकी जो माउंट जो है मानसून आती है, and that is the south west monsoon.
साउथ वेस्ट मानसून यहाँ से टकराती है और यहाँ पे है पूरी पर्वतमाला, वेस्टर्न घाट पर्वतमाला है, यहीं से टकराएगी और यहीं पे बारिश कर देगी, यहीं से टकराएगी, यहीं से बारिश कर देगी। क्लियर। और जो, जो चीज़ जहाँ पे अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे कोई चीज़ है, हवा इधर से आ रही है, तो अगर यहाँ से हवा टकराई तो मैं कहूँगा कि ये जो जगह है ये किस साइड पे है, विंडवर्ड साइड के ऊपर होती है। समझ आया। और अगर मैं कहूं कि ये कोई जगह है, यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे बीच में कोई जगह थी और हवा यहाँ टकरा के, ये तो विंडवर्ड साइड हो गया, और दूसरी साइड क्या होगी, लीवर्ड साइड। तो that means जहां पे हवा जाएगी नहीं, टकराएगी नहीं, तो that is called leeward side. तो अगर हम बात करते हैं कि वेस्टर्न घाट में सबसे ज़्यादा बारिश होती है साउथ वेस्ट मानसून से, उसका वेस्टर्न हिस्सा जो होता है वहां से टकराती है और बारिश हो जाती है। ईस्टर्न हिस्से के ऊपर इसीलिए नहीं होती क्योंकि ये क्या है आपका लीवर्ड साइड के ऊपर देखने को आपको मिल जाता है। So this is very important point, clear, ये याद रखना। और ऐसी रेनफॉल हमारे इंडिया में जो पर्वतों से, पत्थरों से टकरा के, माउंटेन से टकरा के होती है, that is called orographic rainfall. उसे हम क्या कहते हैं, ओरोग्राफिक, जो हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि हमारे इंडिया में मेनली बारिश किसके किससे होती है, मानसून से। और मानसून सबसे ज़्यादा जो है आपकी साउथ वेस्ट मानसून सबसे ज़्यादा बारिश करती है और वो यहीं पर बारिश हो जाती है सबसे ज़्यादा। क्लियर, ये ध्यान रखना। And that is that rainfall is called orographic rainfall. Clear, ये याद रखें। अब क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है कि लो रेनफॉल जो है eastern slope of Western Ghat में क्यों हो रही है? यस, क्यों हो रही है? क्योंकि वो क्या है, लीवर्ड लोकेशन के ऊपर देखने को आपको मिलता है। Answer number C is the correct answer. समझ आया आप लोगों को जी? C is the correct answer, C option is the right one. बस क्लियर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। जोग वाटरफॉल हैं जिसको आप और बहुत सारे नाम से जानते हैं, गरसोपा फॉल्स, महात्मा गांधी फॉल्स है कहां पे? This is in the Karnataka. ठीक है, है कहां पे ये? कर्नाटका के अंदर है। अब क्वेश्चन ये है कि कौन सी आ, कौन सी रिवर के ऊपर जो है ये वाटरफॉल बनते हैं, बता सकते हैं आप लोग? यस बिल्कुल, ये बनते हैं श्रावस्ती रिवर के ऊपर। श्रावस्ती रिवर के ऊपर जो है आपके सबसे ज़्यादा जो है ये जो है रेनफॉल बनाते हैं, मतलब सबसे ज़्यादा क्या, ये वाटरफॉल वहां पे लोकेटेड है आपका श्रावस्ती रिवर के ऊपर। Clear, so this is in the Karnataka. एक सबसे बड़े आपके वाटरफॉल हैं कुंचिकल फॉल। कुंचिकल फॉल जो है वाराही रिवर के ऊपर है। This is also in the this is also in the Karnataka. सबसे बड़े वाटरफॉल हैं ये। अगर आपसे पूछा जाए मार्बल फॉल किसे कहते हैं, मार्बल फॉल्स, धुआंधार, ये फॉल जो हैं ये आपके जबलपुर, मतलब, अ, जबलपुर में एमपी में बनते हैं और ये बनाती है नर्मदा रिवर। नर्मदा रिवर ये याद रखना है, समझ आया। तुंगभद्रा रिवर के किनारे पे कर्नाटक में एक जगह है विजयनगर। अगर हम हिस्ट्री की बात करते हैं विजयनगर एम्पायर, तो वो आपका कौन सी नदी के किनारे पे था? दैट इज तुंगभद्रा रिवर के ऊपर। क्लियर। और किनारे कृष्णा की बात करते हैं तो ये जो है आपका, अ, जो है महाबलेश्वर प्लेटू से स्टार्ट होती है, साउथ इंडिया की दूसरी बड़ी नदी है। कृष्णा और गोदावरी दो मिलके क्या बनाते हैं? Delta, Krishna Godavari delta, that is in the Krishna Godavari delta in the Andhra Pradesh. समझ आया आप लोगों को। अब इनके ऊपर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कृष्णा रिवर के ऊपर अगर हम बात करते हैं तो नागार्जुना सागर डैम है, श्री सलेम डैम है यहाँ पे। और गोदावरी रिवर के ऊपर की बात करते हैं तो यहाँ पे जो है आपका पोलावरम प्रोजेक्ट है। पोलावरम प्रोजेक्ट जो है वो कहाँ पे है? That is in the Andhra Pradesh. और कालेश्वरम प्रोजेक्ट जो है वो कहाँ पे है? That is in the Telangana. ये भी आपको याद रखना है। और एक क्वेश्चन ये है, कृष्णा गोदावरी रिवर के बीच में एक नदी आती है, दैट इज कॉल्ड लेक है, दैट इज कोलेरू लेक भी देखने को आपको मिलती है, ये भी आपको याद रखना है। कोयना रिवर की अगर हम बात करते हैं तो Koyna is a tributary of the Krishna river, tributary of the Krishna river. Clear हो गया आप लोगों को? तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर नंबर क्या बनेगा जी आपका? B option, Shravasti is the correct answer, Shravasti. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए फटाफट क्या कहता है जी। अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। Jaitpur nuclear power plant located in, Jaitpur जो पावर प्लांट है ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? जल्दी से जल्दी बताइए। यस, अगर मैं आ, जो राजस्थान की बात करूं तो रावत भाटा है यहाँ पे, गुजरात की बात करूं तो काकरापार है यहाँ पे। क्लियर हो गया आप लोगों को। और हरियाणा तो मैं, हरियाणा में तो है ही नहीं है, ठीक है, मतलब ये न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट। सो रह कौन सी जगह गई? दैट इज द महाराष्ट्र। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? So Maharashtra is the correct answer. Jaitpur nuclear power plant is in the Maharashtra. और मैंने आपको बताया था कि न्यूक्लियर पावर प्लांट में हम मटेरियल कौन सा यूज करते हैं, यूरेनियम 235। यूरेनियम की बात करें तो वर्ल्ड वाइड सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो है कहाँ पे है? कजाकिस्तान में है। इंडिया की बात करें तो इंडिया में इसका जो है थोरियम वेरिएंट मिलता है, मतलब थोरियम मिलता है हमें इंडिया में, और वो मिलता है कहाँ पे? That is in the Kerala, Kerala वाले पार्ट में। और कहाँ पे? मोनाजाइट सैंड, मोनाजाइट सैंड के ऊपर देखने को आपको मिलता है केरल में। So this is also very very important. Clear. और न्यूक्लियर पावर प्लांट में होता क्या है? That is a controlled fission reaction, controlled fission reaction होती है, ध्यान रखना। So this is also very important. Answer number B is the correct answer, Maharashtra. Clear. अब यहाँ पे बहुत सारी लोकेशन है, जैसे कि अगर बात करें कुन्ननकुलम की तो ये आपका तमिलनाडु में है। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं Madras atomic power station, Madras atomic power station जो है ये this is in the Yes, this is in the, uh, again आपका, uh, तमिलनाडु में, जिसे आप और क्या कहते हैं, कलपक्कम कहा जाता है, ठीक है। और ये देखिए जी कैगा है, ये आपका है कर्नाटक में, तारापुर है महाराष्ट्र में, काकरापार है गुजरात में, Rajasthan atomic power station Rajasthan में आ गया, और नरोरा जो है आपका ये कहाँ पे आ गया, यूपी में आ गया। So this is also very important. So these nuclear power plants location is very very important, paper में आ जाता है, मैच ऑफ the following में किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। समझ आया आप लोगों को? यस। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। यस, हैदराबाद जो है ये कौन सी रिवर के ऊपर लोकेटेड है आपका? हैदराबाद, हैदराबाद is located और situated on the bank of which river? Hyderabad जो है ये आपका रिवर मूसी जो है यहाँ पे लोकेटेड है, मूसी के किनारे Hyderabad. So this is in the Andhra Pradesh, this is in the Andhra Pradesh, very very important. Krishna river की अगर हम बात करें, मैंने आपको कृष्णा रिवर के बारे में बता चुका हूं, कृष्णा रिवर के बारे में बता चुका हूं। विजय, अ, जो है आपका, अ, that is Vijayawada का एक, अ, प्लेस है जो कृष्णा रिवर के किनारे पे है, again that is in the Andhra Pradesh, this is very important, clear. Tungabhadra river के किनारे पे है कुरनूल, कुरनूल जगह है और ये कर्नाटक में आपको देखने को मिलती है। और लूनी रिवर की अगर मैं बात करता हूँ, रिवर लूनी, रिवर लूनी जो है एफिमरल रिवर है। And what is the meaning of ephemeral river? Ephemeral का मतलब होता है कि हाँ चल रही है, जैसे कि अगर देखा जाए तो सारी नदियां जो तो अरब सागर में गिर रही हैं या बंगाल की खाड़ी में, बे ऑफ बंगाल में गिर रही हैं। तो ये क्या होता है कि गिरने से पहले रास्ते में ही खो जाना, तो that is called ephemeral river. तो लूनी रिवर जो है रास्ते में ही खो जाती है राजस्थान में, so that's why it is called, जो है आपका। Uh, मैंने आपको कितनी बार बोला है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे आते हैं जो आपको थोड़ा सा, अ, डिस्टर्ब करते हैं, मेरे को भी डिस्टर्ब करते हैं और हमारी क्लास को भी डिस्टर्ब करते हैं। So don't focus on others, focus on the class जो आपके लिए बेटर है, ठीक है। सो किसी को कोई जवाब मत दीजिए, किसी को ज़्यादा मत कीजिए, ठीक है। अच्छा, ये बच्चा ये कह रहा है कि okay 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 okay, I got it, I got it your point, ठीक है। और देखिए अगर मैं बात करता हूँ हैदराबाद की, सो हैदराबाद इज़ अ, वैसे तो अभी हमारी मतलब वो है टेन ईयर्स के लिए आपको पता है कि कैपिटल सिटी बनी थी दोनों की, ठीक है, so the common city. But otherwise अगर हम बात करते हैं नो डाउट ये this is not in the Andhra, this is in the Telangana, ठीक है, इसको करेक्ट कर लीजिए, बिल्कुल सही है। तो this is in the yes. चलिए जी, चलो अगर आगे देखते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, which of the following is not produce in the season of the kharif. इसमें से खरीफ कौन सा सीजन नहीं है, not produced in the season of kharif. Kharif वाला बता दीजिए।
चलिए जी, खरीफ वाला जो पार्ट है वो क्या आता है? सो मैं आपको बता दूं, जो खरीफ क्रॉप होती है ये कहाँ की आती है? So kharif crop that is in the आपकी आ, वो वाला पार्ट that is monsoon वाले पार्ट में देखने को आपको ज़्यादा मिलती है। और इसमें बहुत सारी क्रॉप्स होती हैं, जैसे ज्वार हो गया, बाजरा, ठीक है, ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, maize, clear, sugar cane, rice, pulses, cotton, groundnut. So these are all the examples of the kharif crop. So ये याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सो, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए जी, मिलेट्स और राइस ये आपकी खरीफ आती हैं, मेज और जवार आपकी जो है खरीफ आती हैं, जवार और राइस आपकी खरीफ आती हैं। जौ and mustard is not the आपकी खरीफ वाली पार्ट, तो आंसर इसमें सी बनेगा। और जौ को और क्या कह देते हैं, बार्ले, ठीक है, बार्ले, बार्ले और सरसों जो है ये आपकी आती हैं रबी क्रॉप्स। रबी क्रॉप्स जो होती हैं ये विंटर क्रॉप्स हैं आपकी, समझ आया। और रबी क्रॉप्स कौन सी हैं, जैसे कि बार्ले हो गया, मस्टर्ड हो गया, वीट, गेहूं, linseed, pea, gram. So all these are the example of the rabi crops. समझ आया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, yes, so answer number C is the correct answer, answer number C. चलिए जी अगला आंसर बताइए। जी बिल्कुल, पल्सेस में मेनली वो डालते हैं अरहर, मूंग, उड़द, ये चीज़ें डाली जाती हैं मेनली पल्सेस के अंतर्गत। लेकिन देखिए ऐसा नहीं है कि कभी जब पेपर में क्वेश्चन आएगा पल्सेस, तो पल्सेस को मेनली हम खरीफ में ही कंसीडर करके चलते हैं, ये ध्यान रखना। ये बीच में बच्चे जो बीच में करते हैं ना इधर उधर इधर उधर, ठीक है, सो ध्यान रखो इन चीज़ों को कि ये ऐसे है वो ऐसे है जो भी है। चलो, which of the following is not a cause of the soil erosion. Soil erosion इनमें से कौन सा पार्ट नहीं है? देखिए जिस नॉट है, नॉट पूछा है। सॉइल इरोजन का मतलब क्या होता है? दो चीजें आपको याद रखनी है, एक होता है वेदरिंग, एक होता है इरोजन। वो बाद में बात पर करते हैं कि सॉइल वगैरह क्या है, क्या है, कोई भी चीज़ है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं कोई पत्थर है, बहुत बड़ा पत्थर है, इस पे हवा, टेम्परेचर, पानी सब कुछ का प्रेशर पड़ा, ठीक है, तो ऑब्वियसली बात है ये क्या होगा, छोटे छोटे हिस्सों में टूट जाएगा। अगर ये क्या हुआ कि ये छोटे छोटे हिस्सों में टूट गया और अगर वो वही जगह पे रहा, उसी लोकेशन के ऊपर रहा, तो that is called weathering, that is called weathering, मतलब उसी लोकेशन के ऊपर रहा, that is weathering. अगर मैं कहूं कि ये टूटा, यहां पे टूट गया और ये हवा, हवा किसी भी चीज से, हवा पानी से, ये एक जगह से उठ के दूसरी जगह के ऊपर चला गया, तो that is called erosion. समझ आया? पहले तो ध्यान रखिए वेदरिंग एंड इरोजन में क्या डिफरेंस होता है। वेदरिंग का किसी भी रॉक का टूटना, किसी भी चीज़ का टूटना और, और टूट के वो उसी जगह के ऊपर ही गिर जाए, उसी जगह के ऊपर रहे, तो that is called weathering. Erosion होता है उस, उस चीज़ को तोड़ो और अगली लोकेशन पे भेज दो, that is called erosion. Now the part is soil erosion. तो ऑब्वियसली बात है सॉइल अगर ऐसे हो रही है तो कौन सा पार्ट नहीं बनेगा। ड्रेनेज, ऑब्वियसली बात है पानी जितना ज़्यादा दोगे तो आपकी सॉइल ख़राब होगी। मैक्स मतलब मल्टीपल टाइम जब पानी देते हैं या इरिगेशन करते हैं तो आपको दिक्कत आती है। डिफॉरेस्टेशन, ऑब्वियसली बात है आपने आ, सारे प्लांट ट्री सब कुछ तो, आ, कर दिया, तबाह कर दिया, तो सॉइल कैसे ग्रो कर सकती है, नहीं। Grazing, over grazing is soil erosion. Grazing कर दी मतलब सारा उस वहाँ से जो है मतलब पशुओं के लिए चारा वगैरह ले गए और सारी ज़मीन खाली। वेदरिंग, बिल्कुल weathering is not the example of the और the cause of the soil erosion, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि वेदरिंग क्या होता है, एक चीज़ टूटी और उसी जगह के ऊपर रह गई। तो वेदरिंग सॉइल इरोजन नहीं करती, ये तो क्या करती है, सॉइल को फॉर्मेशन करती है। ध्यान रखना ये चीज़ का, वेदरिंग तो सॉइल फॉर्मेशन करती है ना कि सॉइल इरोजन कर रही है, ये क्लियर होना चाहिए। कल क्लियर हो गया आप लोगों से जी? तो answer number C is the correct answer, answer number C, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और आपको बता दूं, करंट अफेयर वाला सेशन जो मैंने आपको बताया था, करंट अफेयर वाला सेशन जो आने वाला है वो सैटरडे को आएगा रात को नौ बजे। सो बने रहना उसमें, और लंबी क्लास होगी हमारी, बहुत मज़ा आएगा आपको। और पूरे पूरे हम दिसंबर मंथ तक, यानी कि जनवरी से लेकर दिसंबर मंथ तक best thousand current affair discuss करेंगे, जो मैंने कुछ कुछ महीनों से ले लिए हैं अभी, ठीक है। सो लंबी क्लास होगी, बने रहना उस क्लास में और देखना, बहुत मज़ा आएगा आपको। सैटरडे को नौ बजे होगी क्लास वो। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, where are the Khasi and the Garo tribes mainly found? Gas जो है गैरो और खासी ट्राइब्स जो हैं आपको कहाँ पे देखने को मिलती हैं, फटाफट बताइए। गैरो और खासी ट्राइब्स जो हैं ये कहाँ पे देखने को मिलती हैं? आपको मैंने बताया था गैरो खासी जयंतिया हिल्स कहाँ पे देखने को मिलती है, that is in the Meghalaya वाला पार्ट। तो ये ट्राइब्स भी कहाँ पे देखने को मिलेंगी, मेघालय में। मेघालय को हम और क्या कहते हैं, अबॉर्ड ऑफ द क्लाउड्स कहा जाता है, बादलों से घिरा हुआ है। चीरापूंजी वाला पार्ट यहाँ पे है, मोनसमराम वाला पार्ट यहाँ पे देखने को मिलता है मेघालय में, जहाँ पे ये बारिश होती है। समझ आया आप लोगों को? यस, बिल्कुल सही। तो answer number one is the correct answer. अगर मैं बात करता हूं यहां पे मेघालय में, तो यहां पे नौकरेक, नौकरेक नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है। बलपखरम, बलपखरम जो है ये भी आपको नेशनल पार्क देखने को मिलता है यहाँ पे। So this is also very very important, clear, याद रखना। अगर मैं नागालैंड की बात करता हूँ, यहाँ पे कौन से लोग देखने को मिलते हैं, अंगामी ट्राइब्स, बिल्कुल सही, अंगामी और Rengma, these are the tribal people, ठीक है। तो this is very very important, Rengma, clear. और नागालैंड की अगर हम बात करते हैं, ये लोग, मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी मैं वहाँ पे गया था, दैट इज़ दिल्ली में क्या था ये ट्रेड फेयर, ठीक है। सो मतलब मैंने ये सब लोग देखे थे, मतलब आई I mean mean, ये ट्राइबल पीपल्स की जो चीज़ें आती हैं, ठीक है, मैंने बहुत सारी चीज़ें खरीदी थी मणिपुर से, मतलब वहाँ पे कोई अचार बड़ा फेमस था, जीआई टैग मिला था उसको, मैंने वो ख़रीदा, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें खरीदी थी मैंने, मतलब अलग अलग लोकेशन से, ठीक है। तो मतलब मज़ा आया, ठीक है। सो आपको भी एक्सपीरियंस करना चाहिए ऐसी चीज़ों का, और ट्राइबल पीपल को थोड़ा सा सपोर्ट करना चाहिए लोकल को, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है इनके पास आय का कोई साधन नहीं है, यही आय का साधन होता है। So that's it, clear. So Nagaland is Angami and Rengma, this is very very important, clear. अच्छा, यहाँ पे नेशनल पार्क पूछ रहे हैं तो नटंगकी, नटंगकी नेशनल पार्क है यहाँ पे। So this is very important. अच्छा, अगर आपसे मिजोरम में पूछा तो मिजोरम में कौन से लोग रहते हैं? यस, बिल्कुल सही, लुशाई, लुशाई ट्राइब यहाँ पे रहती है, चकमा ट्राइब यहाँ पे रहती है, बिल्कुल सही, चकमा ट्राइब भी यहाँ पे रहती है। और मिजोरम में एक आपका नेशनल पार्क है मुरलेन, मुरलेन नेशनल पार्क देखने को मिलता है। और मणिपुर में अगर मैं बात पूछूं तो क्या है, मणिपुर में नागा और कुकीज रहते हैं, नागा और कुकीज मेनली हैं यहाँ पे। और यहाँ पे आपको पता है फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, that is called, that is called Keibul Lamjao, Keibul Lamjao national park देखने को मिलता है। और this is on the river of, river, river, कौन सी लेक है यहाँ पे, लोकतक लेक, लोकतक लेक के ऊपर देखने को मिलता है कैबुल लामजाओ। और ये आपका फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। और लोकतक लेक को कंफ्यूज नहीं करना किससे, लोनार लेक से। लोनार लेक जो है आपकी कहाँ पे है, महाराष्ट्र में। And this is the meteoritic lake, ये मीटियोरिटिक लेक देखने को आपको मिलती है। So this is very very important again, clear, ये याद रखना। यस, बिल्कुल सही। सो आंसर इसमें क्या बनेगा जी, A, that is Meghalaya is the correct answer, Meghalaya. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में है, बिल्कुल सही। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, क्लियर, यस। तो अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, Tropic of Cancer does not pass through. Tropic of Cancer जो है वो कहां से पास नहीं करती, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहां से पास नहीं करती? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है ये आपकी साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में देखने को आपको मिलती है ये, ठीक है। और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहां से पास नहीं करती, कहां से गुजरती नहीं है, पहले मैं आंसर बता देता हूं फिर मैं इसका मैप दिखाता हूं। सो पाकिस्तान से क्रॉस नहीं करती, इंडिया, बांग्लादेश, म्यांमार से क्रॉस करती है। तो answer number B is the correct answer. अब यहाँ पे आपको लोकेशन दिखाता हूँ। तो पहली बात तो हम नॉर्थ अमेरिका की बात करेंगे तो यहाँ पे है मैक्सिको, लिखना लिख लेना, ठीक है। यहाँ पे अगर क्लियर ना दिखे आप तो लिख लेना, मैक्सिको है यहाँ पे। और यहाँ पे है बहामाज आइलैंड, यहाँ पे भी सबसे ज़्यादा जो है ये बहामाज आर्किपेलागो है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से क्रॉस कर दिया है। सो पहला आपका हो गया नॉर्थ अमेरिका वाला पार्ट, क्लियर। अब चलते हैं अफ्रीका वाले पार्ट में। तो यहाँ पे देखिए जी, western Sahara, Mauritania, Algeria, Libya, Egypt और माले, नाइजर, सऊदी अरेबिया। सो ये जो हैं आपका पार्ट हैं, तो ध्यान रखना। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? क्योंकि सॉरी सऊदी अरेबिया नहीं आएगा, सऊदी अरेबिया एशिया में आता है। तो यहाँ पे वेस्टर्न सहारा हो गया, अल्जीरिया हो गया, लीबिया, इजिप्ट, मॉरिशियाना, माले और आपका Niger. So this is in the Africa वाला पार्ट, क्लियर।
अब आ जाते हैं एशिया वाला पार्ट के ऊपर। Saudi Arabia, UAE, Oman, India, China, Bangladesh, Myanmar और ताइवान वाला part. Clear? So this is in the Asia वाला पार्ट। सो ये याद रखना। अब ये सारे जो है ओशन से क्रॉस करती है, यहाँ पे पैसिफिक ओशन से, अटलांटिक ओशन से, इंडियन ओशन से। So this is very very important again. Clear? याद रखिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Yes, B option. बिल्कुल, इंडिया में आठ स्टेट से कवर करती है, तो आप बता सकते हैं कौन कौन सी आठ स्टेट हैं। तो start with the first point, Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Tripura. कौन सी रह गई है? यस, बता सकते हैं आप लोग। त्रिपुरा के बाद कौन सी रह गई? मिजोरम। बिल्कुल, आठ होगी या नहीं होगी? देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ स्टेट हैं ये हमारी टोटल की टोटल। ठीक है, तो ये आठ स्टेट से जो क्रॉस करती है, गुजरात, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, ठीक है, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, ये टोटल आठ स्टेट है यहाँ से क्रॉस करती है आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। बिल्कुल महानदी जो है यहाँ पे, चलो एक और पॉइंट, एक बच्चे ने बोल दिया आंसर तो हमें बताना भी पड़ेगा। सो मध्य प्रदेश में स्टार्ट होती है एक माही रिवर, ठीक है, माही रिवर जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, ये याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए क्या कहता है। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है लेकिन मतलब लैंग्वेज ऐसे लिख दी तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। Which planet in our solar system is nearly as big as earth, ठीक है, मतलब क्या हो गया कि अर्थ के बराबर है, मतलब अर्थ के बराबर ही आपका जो है साइज है सोलर सिस्टम में, वो कौन से ग्रह का है। एक्चुअली वो कहना क्या चाहता है कि बिल्कुल अर्थ ही है वो। तो वीनस जो होता है हम इसको क्या कहते हैं, अर्थ ट्विन, तो इसका ही आंसर आपका सही बनेगा। समझ आया आप लोगों को? तो अर्थ ट्विन जिसे हम कहते हैं वही आपका साइज बिल्कुल बराबर है वीनस का, और वीनस को मॉर्निंग एंड इवनिंग स्टार भी कहते हैं आपका, ठीक है, और brightest and the hottest planet भी कहा जाता है। हॉटेस्ट इसीलिए क्योंकि यहाँ पे क्लाउड कवर बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण जो है ग्रीन हाउस इफेक्ट शो होता है और वीनस सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट बन जाता है। और इसका कोई मून नहीं है, कोई सैटेलाइट नहीं है। मरकरी सन के सबसे नज़दीक है, सन के पास सबसे नज़दीक है मरकरी, लेकिन सबसे हॉटेस्ट नहीं है और इसका भी कोई मून नहीं है। और मार्स की बात करें, मंगल ग्रह की, लाल ग्रह की, इसको रेड प्लैनेट कहते हैं, और इसके दो आपके फोबोज और Deimos, these are the two satellites of the Mars. Clear? और बहुत सारे मिशंस हम भेजते रहते हैं अलग अलग जगह के ऊपर, वो आप सबको पता है। तो answer number C is the correct answer, answer number C. अगला बताओ, जी बिल्कुल, जो आ, सबसे ज़्यादा सैटेलाइट जो है वो है सैटर्न की 82 और जुपिटर की दूसरे नंबर पे 79 आती हैं। चलिए जी अगला आंसर देखिए जी क्या कहता है। What are the imaginary lines encircling the earth horizontally called? मतलब क्या है कि आपकी जो लाइंस हैं अर्थ के नज़दीक हैं, आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन है इस तरीके से, उनको क्या कहा जाता है? उनको हम क्या कहते हैं? लैटिट्यूड्स कहा जाता है। क्या? अक्षांश रेखाएं लैटिट्यूड्स कहते हैं। और ये टोटल लैटिट्यूड्स तो चलो बात की बात है, लेकिन अगर हम बात करें कि हमारे एक लैटिट्यूड के बीच में, ये एक लैटिट्यूड है, ये दूसरा लैटिट्यूड है, इन दोनों के बीच में कितना गैप रहता है, तो इनमें गैप रहता है 111 किलोमीटर का गैप रहता है। Between the two latitudes 111 kilometre is a gap. This is very very important, clear. और मैक्सिमम लैटिट्यूड्स आपको पता है, जैसे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की बात करते हैं, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ। कैप्रिकॉर्न की बात करें वो साढ़े तेईस डिग्री साउथ आ गया। और इधर हम बात करें आपके that is Arctic circle 66 degree के ऊपर, अंटार्कटिक 66 साउथ में, north pole 90 degree north, south pole is 90 degree south. तो बस these are the importance जो हैं आपके पॉइंट्स हैं। So these are the latitudes, clear. Longitudes की अगर हम बात करें तो लॉन्गिट्यूड्स इस तरीके से लंबी लाइन है, ठीक है, जो जीरो डिग्री होती है जो जीएमटी जिसे हम कहते हैं ग्रीनविच मीन टाइम, और ये होती है आपकी प्राइम मेरिडियन, उसे हम क्या कहते हैं? प्राइम मेरिडियन। और बाकी लाइनों को क्या कहा जाता है? मेरिडियंस कहा जाता है। आइसो बार, आइसो मतलब सेम, बार मतलब प्रेशर, जहां पे ऐसे एरिया जहां पे दो जगहें ऐसी जहां पे प्रेशर सेम हो, that is called isobar. Isotherm, ऐसे दो एरिया जहां पे आपका टेम्परेचर सेम हो उसे हम क्या कहते हैं? आइसोथर्म कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा A, latitude is the correct one, latitudes, clear, yes. और टोटल लैटिट्यूड्स कितने हैं आपके? 181 है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर हम बात करते हैं जीरो डिग्री, यहाँ पे इसके ऊपर 90 है, इसके नीचे 90 हैं, और ये ये वाला एक और बन जाता है, तो टोटल 181 is the latitudes. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, which one of the following planets of the solar system takes about the same time for one rotation on its axis and one revolution around the sun. Rotation मैंने आपको बताया था, रोटेशन क्या होती है, ये अपनी जगह के ऊपर घूम जाना। जैसे अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो मैं अगर इस तरीके से घूमा तो दिस इज कॉल्ड रोटेशन, अपनी जगह के ऊपर ही। अगर मैं रेवोल्यूशन ले रहा हूँ तो मतलब क्या है कि मैं चक्कर परिक्रमा लगा रहा हूँ ऐसे ऐसे करके, तो दिस इज कॉल्ड रेवोल्यूशन। समझ आया आप लोगों को? तो मतलब मैं किसी के इर्द गिर्द घूम रहा हूँ तो डेट इज कॉल्ड रेवोल्यूशन, ध्यान रखना। अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन ये कह रहा है <clears throat> यहाँ पे क्वेश्चन ये कह रहा है किसका रोटेशन और रेवोल्यूशन टाइम किसका सेम सेम सा है, तो that is the Venus, again that is the Venus. वो मैं दिखाता हूं आपको, आपको पता लगेगा, ठीक है, वो आपको पता लगेगा यहां से। अब यहां पे देखिए मरकरी की बात करते हैं तो 88 डेज जो है आपका रेवोल्यूशन टाइम है और रोटेशन टाइम है इसका इतना, समझ आया, कुछ गैप्स है।
वीनस की बात करते हैं तो यहाँ पे 224 डेज हैं, यहाँ पे 244 डेज हैं, तो ऑब्वियसली बात है अगर हम माइनस भी करते हैं तो 20 के आसपास आया, और अगर हम यहाँ पे बात करें तो 30 के आसपास आता है। तो यहाँ पे तो बहुत गैप है आपका, अर्थ में तो बहुत गैप है, मार्स में बहुत गैप है, जुपिटर में बहुत सारा गैप है, सैटर्न में बहुत सारा गैप है, यूरेनस में बहुत सारा गैप है एंड नेपच्यून में भी बहुत सारा गैप है। सो ऑब्वियसली बात है तो Venus is the correct answer. Venus के बाद दूसरे नंबर पे आता है मरकरी, क्योंकि 88 डेज है यहाँ पे रेवोल्यूशन टाइम और रोटेशन टाइम है 59.9 डेज। ऑब्वियसली बात है दूसरे नंबर पे जो गैप कम हो गया वो आपका क्या हो गया, मरकरी का हो गया। समझ आया आप लोगों को? तो ये याद रखिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, Venus is the correct answer, Venus. So answer number D is the correct answer, answer number D. चलिए जी अगला देखिए, नागा, खासी और गैरो हिल्स जो हैं आपकी कहाँ पे हैं, ये अभी मैं बता चुका हूं आपको, तो दैट इज इन द, अच्छा हाँ अब ये क्वेश्चन बन गया, तो ये आपको पता है कहाँ पे है, so this is in the Meghalaya. अब मेघालय कौन सी रेंज में आता है ये आपका क्वेश्चन है। सो मेघालय आता है आपका ईस्टर्न रेंज में, पूर्वी रेंज में आता है, जिसे हम पूर्वांचल भी कहा जाता है। बिल्कुल सही कह रहे हो, पूर्वांचल वाले पार्ट में देखने को आपको मिलता है, ईस्टर्न रेंज में देखने को मिलता है। So this is very very important point, clear हो गया आप लोगों को। Answer number one is the correct answer, answer number one. Ji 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 clear हो गया। हाँ तो अब हम बात करते हैं जास्कर रेंज की। तो जास्कर रेंज आपका नॉर्थ इंडिया में आता है, ये आपका लद्दाख, लद्दाख और जो है मतलब लद्दाख को जो है बीच में यूनियन टेरिटरी है उसमें आपको सेपरेट करता है Zanskar from the Ladakh. Clear. Karakoram range कहाँ पे है, यहाँ पे आपकी तीनों लोकेशंस यानी कि इंडिया, चाइना और पाकिस्तान का पार्ट देखने को मिलता है। Himalayan range are the youngest fold mountain, ये मैंने आपको बता चुका हूँ, ठीक है। और हिमालय का ओरिजिन कहाँ से हुआ था, टेथिस सी से, टेथिस सी से इसका ओरिजिन देखने को मिला था। तो answer number one is the correct answer, answer number one. चलिए जी अगला आंसर बताइए। हाँ अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, इसमें क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि इसमें से कोल्ड डेजर्ट बताइए आपका कौन सा है जो ग्रेट हिमालयस का पार्ट बनता है। Dash is the cold desert lying in the great Himalayas. Yes बताइए, cold desert lying in the great Himalayas वो है आपका लद्दाख। लद्दाख वाला part is the cold desert, तो answer number one is the correct answer. Ladakh वाला part is the cold desert in the great Himalayas, answer number one is the right one, Ladakh. ठीक है, अगर मैं बात करूं अरावलीज की, Aravallis are the old fold mountains, समझ आया, ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स हैं और इसकी सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर जो राजस्थान में है। सतपुड़ा और विंध्यास के बीच में मैंने आपको बताया था नदी है कौन सी, that is Narmada, जो आपका पार्ट बनाती है रिफ्ट वैली ब्लॉक माउंटेन्स का पार्ट बनाती है। और नर्मदा रिवर गिर कहाँ जाती है आपकी अरब सागर में, अरेबियन सी में। नर्मदा, माही, ताप्ती और साबरमती, ये चारों नदियां जो हैं आपकी क्या बनाती हैं, एस्चुरी बनाती हैं, ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। So answer number one is the correct answer. Cold desert is in the Ladakh, cold desert is in the Ladakh. शाबाश।
अगला बताइए, Central India teak is an example of, Central India teak is the example of. Mainly आपको पता है कि टीक वगैरह जो है मध्य प्रदेश वाले हिस्से के अंदर देखने को मिलता है मेनली जी। तो बस इसको याद करना है। तो ये आपका है नम पर्णपाती वन, जिसे हम कहते हैं moist deciduous forest. Answer number B is the correct answer. Answer number B बिल्कुल 100 टू 200 सेंटीमीटर की बारिश चाहिए, टेम्परेचर 27 डिग्री सेंटीग्रेड का चाहिए, बिल्कुल ठीक है, ह्यूमिडिटी वगैरह चाहिए। तो answer number B is the correct answer. Moist deciduous forest is the central India teak. तो answer number B is the correct answer.
So I hope guys आप लोगों को ये क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और भी बहुत सारी क्लासेस आएंगी। और आप लोग जो है मेरे पेड कोर्स के माध्यम से भी पढ़ सकते हैं, हर घर शिक्षा कैंपेन के माध्यम से पढ़ सकते हैं। आपको मेरे कोर्सेज जो हैं जस्ट 499 रुपीज में आपको मिलेंगे, जस्ट 499 रुपीज में एक साल की वैलिडिटी के साथ। आपको कोड लगाना है VIP 499। ये कूपन कोड आप लगाएंगे तो एक साल की वैलिडिटी के लिए आपको कोर्स मिल जाएगा। ये कोर्सेज कौन से हैं, ये सारे कोर्सेज आपको देखने को मिलेंगे। ये कहां पे मिलेंगे, इनके लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में तो गिवन ही है। अदरवाइज आपको StudyIQ ऐप और वेबसाइट डाउनलोड करना है। जैसे आप StudyIQ ऐप और वेबसाइट डाउनलोड करेंगे ना, आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज। होम पेज में बिल्कुल नीचे जाना, एंड में आपको नजर आएगा डॉक्टर विपन गोयल कोर्सेज, आप देख सकते हैं। अगर आप State PCS की तैयारी कर रहे हैं और आप ये वाला कोर्स लेंगे हर घर शिक्षा कैंपेन में 10,000 एमसी कोर्स। अगर आप प्योर एसएससी की पढ़ रहे हैं तो आपको Target Ssc बैच लेना है। 2023 का ये लाइव बैच है हमारा, 15 तारीख से इसकी क्लासेस स्टार्ट हैं। और अगर आप थियरी पढ़ना चाहते हैं तो इन दोनों में से जो भी आपको अच्छा लगे आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी सबके लिंक वगैरह डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में गिवन है, और आप इन डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर आप मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन सबसे आज जो इंपॉर्टेंट है वो है टेलीग्राम चैनल, क्योंकि यहाँ पे सारे लेक्चर्स शेयर किए जाते हैं आपको स्टार्ट करने से पहले, ताकि आपको पूरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो, बाकी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं Instagram के ऊपर, टेलीग्राम के ऊपर, अगर आपका कोई भी डाउट हो रिगार्डिंग कोर्सेज, रिगार्डिंग एनीथिंग, ठीक है। तो thank you so much guys, all the very best. और अपने ये कोर्सेज लेके अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। So good luck guys, take care, bye bye, जय हिंद, थैंक यू सो मच।